तो कंपटीशन के इस होड़ में समय बहुत कम है। पड़ोसी ने क्या नंबर लाया ये सोच कर दंग है, कैसे हो उससे बेहतर ये सोच कर आंखें नम है। अरे क्यों भटक रहे हो इधर उधर, हम हैं तो फिर क्या गम है। जी बिल्कुल, हम हैं तो फिर क्या गम है। फाइनली स्वागत है आप सभी का gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग टेंथ क्लास के उर्दू का मोस्ट इम्पॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन करने वाले हैं, जिसका आप लोगों को बेसब्री से इंतज़ार था, वो फाइनली अपलोड हो चुका है। आज के इस वीडियो में हम लोग टेंथ क्लास के उर्दू का ध्यान रहे दो और तीन नंबर वाला ये सब्जेक्टिव क्वेश्चन है, यानी कि दो और तीन नंबर वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चन आज के इस वीडियो में करने वाले हैं। और फिर इसके नेक्स्ट वीडियो में, इसके अगले वीडियो में मैं आप लोगों को पाँच नंबर वाला सब्जेक्टिव क्वेश्चन करा दूंगी। पाँच नंबर वाला थोड़ा ज़्यादा मायने रखता है ना, तो इसके अगले वीडियो में मैं आप लोगों को पाँच नंबर वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव करा दूंगी। आज के इस वीडियो में हम लोग दो और तीन नंबर वाले करने वाले हैं, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और आप लोगों को पता होगा कि जितना भी मैं क्वेश्चन कराती हूँ, चाहे ऑब्जेक्टिव हो या फिर सब्जेक्टिव हो, उसी क्वेश्चन में से आप लोग के बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछता है और कहीं से भी नहीं। अगर आप लोग को यकीन नहीं हो रहा है तो you can watch my previous year session. पिछले साल पिछले सेशन में जितना भी स्टूडेंट को मैं क्वेश्चन कराई थी, उसी क्वेश्चन में से बोर्ड एग्जाम में क्वेश्चन पूछा था और लगभग सभी स्टूडेंट ने हमें दोबारा आकर इस चैनल पर कमेंट करके बताया था और भरपूर धन्यवाद दिया था। और उन सभी स्टूडेंट का नाम मैं इस चैनल की कम्युनिटी में पोस्ट भी की थी, आप लोग देख सकते हैं अभी तक है। तो अब बारी आप सभी लोगों की है, आप लोगों को भी नब्बे प्लस लाना है, नाइन्टी पार लाना है। जितना भी मैं क्वेश्चन करा रही हूँ, सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव दो नंबर तीन नंबर पाँच नंबर सभी पर कमांड हो जाना चाहिए आप लोगों को। एक भी क्वेश्चन आप लोगों को छोड़ना नहीं है। और हो सकता है कि इस साल इस सेशन में आपका भी नाम हमारे इस चैनल की कम्युनिटी में पोस्ट हो जाए। इसीलिए दबाकर एकदम ज़बरदस्त मेहनत कीजिए। मेहनत इतनी खामोशी से करो कि कामयाबी शोर मचा दे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। और स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, बेल आइकन यानी कि घंटी को दबा लेना है, शेयर कर देना है चारों तरफ वीडियो को और लाइक भी कर देना है। इतना ज़्यादा भरपूर मेहनत मैं आप लोगों के लिए करती हूँ। देखिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव और ऑब्जेक्टिव बनाना ना बहुत ज़्यादा मुश्किल का काम है। सारे क्वेश्चन को इकट्ठा करना, कौन कौन से क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं, इस साल कौन कौन से क्वेश्चन पूछने की संभावना है, सभी तरह को ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव को इकट्ठा करके फिर मोस्ट वीवीआई ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन तैयार करना, सब्जेक्टिव क्वेश्चन तैयार करना बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो इतना मेहनत मैं आप लोगों के लिए करती हूँ, तो आप लोग तो एक छोटा सा काम मेरे लिए कर ही सकते हैं, और वो ये है कि आप लोग को दबा कर शेयर करना है। जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें वीडियो को। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना है, फटाफट लाइक कीजिएगा। और हाँ, एक ही बार लाइक किया जाता है, दो बार लाइक करेंगे तो डिसलाइक हो जाएगा। एक बार लाइक कीजिए और उसके बाद से हज़ार बार लाख बार शेयर कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। हर एक सब्जेक्टिव क्वेश्चन को आप लोग को ध्यान से देखना है। मेरे आंसर बताने से पहले, आंसर तो मैं आप लोग को बताऊंगी, लेकिन मेरे आंसर बताने से पहले आप लोगों को खुद से आंसर देने की कोशिश करना है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लीजिए और ट्राई कीजिए, कोशिश कीजिए कि आप लोग अपने हिसाब से जवाब दे पा रहे हैं कि नहीं। जिस क्वेश्चन का आंसर आप लोग को याद है उस क्वेश्चन का आंसर मेरे द्वारा दिया गया आंसर याद करने की ज़रूरत नहीं है। जिस क्वेश्चन का आंसर नहीं याद है उस क्वेश्चन का आप लोग आंसर समझ कर याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए without any delay let's go to start.
हाँ, तो यहाँ से स्टार्ट हो रहा है आप लोगों का टेंथ क्लास के उर्दू का मोस्ट वीवीआई सब्जेक्टिव क्वेश्चन। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहला सवाल, सबसे पहला सवाल है कि मेहदी अफादी कब और कहाँ पैदा हुए? मोस्ट वीवीआई। इसका जवाब ऑलरेडी लिखा हुआ है, मेहदी अफादी 1828 में गोरखपुर में पैदा हुए। सारे क्वेश्चन को आप लोगों को एक एक करके ध्यान से देखते चलना है और सही आंसर याद करते चलना है, ठीक है। दूसरा सवाल है कि राजेंद्र सिंह बेदी के किस शहर में, यहाँ पर के नहीं रहेगा, राजेंद्र सिंह बेदी किस शहर में पैदा हुए और उनकी मौत कब हुई, बताना है। आप लोगों को पता होगा, चैप्टर पढ़े, इनफैक्ट सारा चैप्टर मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ। टेंथ क्लास की उर्दू का वन बाई वन करके टोटल चैप्टर पढ़ा चुकी हूँ। चैप्टर पढ़े हैं तो आप खुद से ही आंसर दे पाएंगे, खुद से आंसर करने की कोशिश कीजिएगा। इनफैक्ट यहाँ पर आंसर लिखा हुआ है जवाब, लेकिन फिर भी आप लोग कोशिश कीजिए कि अपने हिसाब से आंसर करें, ठीक है। तो देखिए जवाब में लिखा है कि राजेंद्र सिंह बेदी लाहौर में पैदा हुए और उन्नीस सौ चौरासी में उनकी मौत हुई। चलिए तीसरा सवाल, ये सारा दो और तीन अंक वाला सवाल है, दो और तीन नंबर वाला आप बोल सकते हैं। तीसरा सवाल है कि मेहदी अफादी ने कितनी शादियां की थी और उनकी बेगम का नाम क्या था और वह किस नाम से मशहूर थी। जवाब में है मेहदी अफादी ने तीन शादियां की थी, उनकी बेगम का नाम अजीमुन्निसा था जो बेगम मेहदी के नाम से मशहूर है। यहाँ पर गलत टाइप हो गया है, बेगम मेहदी, बेगम मेहदी इस तरह रहेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, चार नंबर सवाल कि बरकत अली के कितने पोते थे। जवाब में है बरकत अली के दो पोते थे। अगला सवाल, सवाल नंबर पाँच, निगार अज़ीम ने किस मौजू में एमए किया? कौन से सब्जेक्ट से निगार अज़ीम जो है वो एमए की थी? तो जवाब में है निगार अज़ीम ने उर्दू के अलावा, उर्दू सब्जेक्ट के अलावा ड्राइंग और पेंटिंग में एमए की थी। ये याद रखना ज़रूरी है, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। सवाल नंबर सिक्स कि रुस्तम और सोहराब का किस्सा कहाँ से लिया गया है? रुस्तम और सोहराब का किस्सा कहाँ से लिया गया है? तो रुस्तम और सोहराब का किस्सा फिरदौसी का शाहनामा से लिया गया है। देखिए ये क्वेश्चन पूछा गया है एक बार, तो इसको भी यही समझते हुए याद कर लीजिएगा, हो सकता है कि इस बार पूछ दे, है ना। अगला सवाल है सवाल नंबर सात कि नज़ीर अहमद के किसी दो नाविल का नाम लिखिए। मोस्ट वीवीआई क्वेश्चन है ये, कितना बार, बहुत बार पूछा जा चुका है। देखिए सारा क्वेश्चन तो मोस्ट वीवीआई है ही है, लेकिन इसमें भी जो मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ कि मोस्ट इंपॉर्टेंट, उसको तो अभी के अभी उसका आंसर अभी के अभी आप लोगों को याद कर लेना है। तो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जा चुका है, नज़ीर अहमद के किसी दो नाविल का नाम लिखिए। तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है, पहला का नाम तौबतल नसू और दूसरा का नाम है इब्नुल वक्त। यहाँ पर एक्स्ट्रा नाविल लिखा गया है, ये कोई दिक्कत नहीं, ये नहीं रहेगा। पहला नाविल का क्या नाम है? तौबतल नसू, और दूसरा का इब्नुल वक्त। ये जब मैं आप लोग को चैप्टर पढ़ा रही थी ना, उस वक्त भी बताई थी कि नज़ीर अहमद के किसी दो नाविल का नाम ज़रूर याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ देता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल, सवाल नंबर आठ कि फहमीदा और हमीदा नसूह की कौन थी?
आप लोग चैप्टर पढ़े हैं, आप लोग को पता होगा फहमीदा जो है ना वह नसूह की बीवी थी और हमीदा नसूह की बेटी। तो देखिए जवाब में लिखा है फहमीदा और हमीदा नसूह की बीवी और बेटी थी। सवाल नंबर नाइन, देखिए यहाँ पर मैं आप लोग को बता दूँ, जितना भी क्वेश्चन करा रही हूँ एक बार फिर से बता दे रही हूँ, ये सब दो और तीन नंबर वाला है, पाँच नंबर वाला भी इसका नेक्स्ट वीडियो में अपलोड हो जाएगा, मोस्ट भी यही सब्जेक्टिव क्वेश्चन कराऊंगी, तो उसको भी आप लोगों को देखना नहीं भूलना है। सवाल नंबर नाइन देखिए, हमद और नात में बुनियादी फ़र्क क्या है? हमद और नात में आप लोग को क्या बताना है, फ़र्क बताना है, अंतर बताना है। तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है कि हमद नज़्म की उस किस्म को कहते हैं जिसमें खुदाए ताला की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान की जाती है, और नात उस नज़्म को कहते हैं जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ व तौसीफ़ के लिए मखसूस की गई हो। लेकिन हमद और नात दोनों नज़्म के ज़ुमरे में ही आते हैं। यहाँ पर बताया जा रहा है कि हमद और नात दोनों है नज़्म, दोनों क्या है, दोनों नज़्म यानी कि कविता ही है, लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना है कि हमद उस नज़्म, उस कविता को कहते हैं जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ खुदाए ताला की तारीफ़ और तौसीफ़ बयान की जाती है, जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की तारीफ़ और तौसीफ़ बयान की जाए, अल्लाह ताला की तारीफ़ की जाए, उस नज़्म, उस कविता को कहते हैं हम लोग हमद, और नात उस नज़्म, उस कविता को कहते हैं जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ और तौसीफ़ बयान की जाए। ठीक है, तो ये सबसे बड़ा अंतर है हमद और नात में, आप लोगों को इसी तरह आंसर लिखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है, सवाल नंबर दस कि रुकैया भाभी के जिस देवर का किरदार, देवर यहाँ पर गलत टाइप हो गया है गलती से, बट कोई दिक्कत नहीं है। सवाल पूछा जा रहा है कि रुकैया भाभी के जिस देवर का किरदार कहानी में पेश किया गया है उसका नाम क्या है? तो कहानी रुकैया भाभी में रुकैया भाभी के जिस देवर का किरदार यानी कि कैरेक्टर पेश किया गया है उसका नाम है अख्तर, अख्तर नाम है। आप लोगों को पता होगा, ये भी मैं आप लोगों को चैप्टर पढ़ा रही थी तो बताई हूँ। देखिए चैप्टर पढ़े हैं तो सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से दे पाएंगे, इसीलिए आप लोग कोशिश कीजिए कि आप लोग अपने हिसाब से आंसर करें, ठीक है, क्वेश्चन का। क्वेश्चन नंबर इलेवन कि रुकैया भाभी को जब फुर्सत मिलती थी तो अपना शौक़ पूरा करने के लिए वह कौन सा काम करती थी? रुकैया भाभी फुर्सत के औकात में अपने इल्मी शौक़ पूरा करने के लिए अपने अहबाब और शागिर्दों को खुतूत लिखा करती थी। रुकैया भाभी को जब फुर्सत मिलती थी ना तो वो अपना इल्मी शौक़ पूरा करने के लिए, उनको पढ़ाई लिखाई का बहुत ज़्यादा शौक़ था, तो वो अपना इल्मी शौक़ पूरा करने के लिए अपने अहबाब, अपने ख़ास लोगों को, अपने शागिर्दों यानी कि स्टूडेंटों को खुतूत यानी कि ख़त लिखा करती थी। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न, अगला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है, भीमराव अंबेडकर के वालिदीन का नाम लिखिए। भीमराव अंबेडकर के वालिदीन यानी कि माता और पिता दोनों का नाम बताना है, वालिद और वालिदा का नाम। तो भीमराव के वालिद का नाम रामजी मालोजी सकपाल, मालूम जी हो गया है, अच्छा यहाँ पर राम जी मालो जी इस तरह रहेगा, मालो जी, गलत आप लोग जानते हैं Urdu में थोड़ा गलत टाइपिंग हो ही जाता है, बट कोई दिक्कत नहीं है, आप लोगों को पता होगा। भीमराव के वालिद यानी कि पिताजी का नाम था रामजी मालोजी सकपाल और वालिदा का भीमबाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हमद किसे कहते हैं? मैं आप लोग को बताई ही, अरबी लुग़त में हमद के मानी तारीफ़ करने के हैं, लेकिन उर्दू शायरी की इस्तिलाह में हमद उस नज़्म, उस कविता को कहते हैं जिसमें सिर्फ़ और सिर्फ खुदाए वहदा ला शरीक की तारीफ़ की जाए। उर्दू शायरी की तारीख़ में इब्तिदा से ही हमद की रिवायत रही है और तकरीबन तमाम उर्दू शुअराए ने हमद लिखा है। यहाँ पर बोला जा रहा है कि हमद उस नज़्म को कहते हैं जिसमें सिर्फ और सिर्फ खुदाए वहदा ला शरीक की तारीफ़ की जाए। और उर्दू शायरी की तारीख़ में, हिस्ट्री में अगर देखा जाए तो इब्तिदा से ही, यानी कि शुरुआत से ही हमद की रिवायत रही है। मतलब जितने भी राइटर हैं वो हमद लिखते आए हैं और तकरीबन तमाम उर्दू शुअरा, जितने भी उर्दू शायर हैं, सभी लोगों ने हमद लिखा है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महमूद के किरदार पर पांच जुमले लिखिए। यहाँ पर आप लोगों को महमूद के किरदार यानी कि कैरेक्टर पर पांच सेंटेंस लिखना है। तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है कि महमूद और डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन के ज़ेर निसाब अफसाना फ़रार का मरकज़ी किरदार है। यहाँ पर और नहीं रहेगा, सिर्फ महमूद रहेगा, गलती से एक्स्ट्रा लिखा गया है और, ठीक है। तो यहाँ पर नॉर्मली बताया जा रहा है कि महमूद जो है ना वो डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन के ज़ेर निसाब अफसाना, यानी कि हम लोग के सिलेबस में जो डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन का अफसाना कहानी है फ़रार, उसका मरकज़ी किरदार है, यानी कि मेन कैरेक्टर है। तालिब इल्मी के ज़माने में ही उसके वालिदीन इस दुनिया से रुखसत हो गए। महमूद के तालिब इल्मी के ज़माने में ही, यानी कि स्टूडेंट लाइफ में ही महमूद के वालिदीन जो है ना, यानी कि माता पिता, वो इस दुनिया से रुखसत हो गए, इस दुनिया को छोड़ कर चले गए। चुनांचा बदकिस्मती ने महमूद को उसके मुफलिस मामू के घर पहुंचा दिया। बदकिस्मती से महमूद जो है ना वो अपने मुफलिस मामू के यहाँ चला गया और जहाँ उस जहाँ उसकी ज़िंदगी की हकीकी परेशानियाँ शुरू हुई और नामुआफ़िक हालात से उसने सबक सीखा। चुनांचा ठोकर लगने से वो तजर्बाकार होता चला गया। जब महमूद अपने मुफलिस मामू के यहाँ पहुँचा तो वहाँ से महमूद की ज़िंदगी की हकीकत की परेशानियाँ, कठिनाइयाँ स्टार्ट हो चुकी, हो गई इनफैक्ट, और ढेर सारी ज़िंदगी में परेशानियाँ आने की वजह से महमूद जो है ना उन परेशानियों से लड़ते लड़ते और सबक सीखते सीखते तजर्बाकार बनता चला गया। और देखिए ज़िंदगी में जब परेशानियाँ आती हैं तो इंसान लड़ता है, ठीक है, और फिर लड़ने के साथ साथ इंसान तजर्बाकार होता चला जाता है। और जब परेशानियाँ नहीं आती है ना तो इंसान सोचता है कि हमारी ज़िंदगी में परेशानियाँ क्यों नहीं आ रही है, कठिनाइयाँ क्यों नहीं आ रही है, आखिर इतना खुशी क्यों है इतनी ज़िंदगी में, ठीक है। तो इस तरह की बातें होने लगती हैं। उसी तरह महमूद के साथ भी हुआ था। ये आगे चलकर बहुत बहुत ज़्यादा तजर्बाकार होता चला गया और फिर ये बहुत ज़्यादा सक्सेस हुआ। ये अगर आप लोग चैप्टर नहीं पढ़े हैं, ये कहानी अगर नहीं जानते हैं तो ज़रूर पढ़िएगा, सारा मैं आप लोग को बताई हूँ कहानी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है कि मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश कब और कहाँ हुई। डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश हुई थी जुलाई उन्नीस सौ दस को पटना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भीमराव अंबेडकर की पैदाइश कब और कहाँ हुई। भीमराव अंबेडकर की पैदाइश अप्रैल 1819 को महू सेंट्रल इंडिया में हुई थी। Next question on the screen आ चुका है क्वेश्चन है कि रुकैया भाभी किस लड़की की तालीम का खर्चा खुद बर्दाश्त करती थी और क्यों? यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जा रहा है, सवाल पूछा जा रहा है कि रुकैया भाभी किस लड़की की तालीम का खर्चा, पढ़ाई लिखाई का खर्चा खुद उठाती थी और क्यों? तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है कि वह एक शमी नाम की गरीब लड़की थी जिसके तालीम का खर्चा रुकैया भाभी खुद बर्दाश्त करती थी। गुर्बत के बावजूद शमी को पढ़ने का बहुत शौक़ था। उसके वालिदीन उसकी तालीमी अखराजात के मुतहम्मिल नहीं थे, इसलिए रुकैया भाभी की शक्ल में अल्लाह ताला ने उसकी तालीम का ज़रिया पैदा कर दिया। शमी नाम की वो लड़की थी जो कि बहुत ज़्यादा गरीब थी, गुर्बत के बावजूद भी वो पढ़ना चाहती थी और उसके वालिदीन माता पिता जो है ना उसके पढ़ाई लिखाई का खर्चा उठाने के मुतहमिल नहीं थे, लायक नहीं थे, इसीलिए रुकैया भाभी की शक्ल में अल्लाह ताला ने तालीम का ज़रिया बना दिया था। रुकैया भाभी खुद शमी नाम की लड़की की पढ़ाई लिखाई का खर्चा उठाती थी। अगला सवाल देखते हैं, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन किस मौजू पर महारत रखते थे? डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन जो है ना किस मौजू, किस सब्जेक्ट, किस टॉपिक पर वो महा, उनको महारत हासिल थी? तो आप लोग को पता होगा, ये भी इंपॉर्टेंट समझते हुए चैप्टर पढ़ाई थी तो बताई थी, वो था नफ्सियात यानी कि साइकोलॉजी। डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन जो है ना नफ्सियात यानी कि साइकोलॉजी पर, साइकोलॉजी बोला जाता है अगर परफेक्ट प्रोनाउंसिएशन देखा जाए तो, साइकोलॉजी पर उनकी महारत हासिल थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 19, सुहैल अज़ीम आबादी के अफसानों के पहले मजमुआ का नाम क्या था और वह किस साल शाये हुआ? सुहैल अज़ीम आबादी के पहले अफसानों का मजमुआ बताना है, यानी कि कहानी की किताब का पहला कहानी का किताब का नाम बताना है और वह किस साल प्रकाशित हुआ ये भी बताना है। तो देखिए लिखा है उनके पहले अफसानवी मजमू यानी कि पहला कहानी का किताब का नाम था चार चेहरे, जो कि आज़ादी के बाद शाये हुआ। बस इतना ही लिख देंगे, कोई दिक्कत नहीं, आराम से आप लोग को फुल मार्क्स मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, बीस नंबर सवाल है कि सही, सही और सही के फ़र्क को जुमलों में इस्तेमाल करके वाज़ह कीजिए। सही और सही के फ़र्क यानी कि अंतर को बताना है जुमलों में इस्तेमाल करके, यानी कि सेंटेंस में यूज़ करके। तो देखिए मानी के लिहाज से दोनों में बड़ा फ़र्क है। सही के मानी गनीमत के होते हैं जबकि सही के मानी दुरुस्त के हैं। जैसे सही, सही है अगर हलवा मयस्सर नहीं तो गुड़ ही सही, ये वाला सही यहाँ पर यूज़ किया जाता है कि अगर हलवा मयस्सर नहीं तो गुड़ ही सही, अगर कलम नहीं है तो पेंसिल ही सही, तो ये वाला सही का यूज़ यहाँ यहाँ पर किया जाता है। लेकिन ये वाला जो सही है ना, स्वाद वाला, स्वाद है ये है, तो ये सही जो है ना इसका मतलब होता है दुरुस्त, यानी कि झूठ बोलना सही नहीं है। तो इस तरह आप लोग जुमलों में यानी कि सेंटेंस में यूज़ करके फ़र्क वाज़ह कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर ट्वेंटी वन कि निगार अज़ीम के सफ़रनामा का नाम क्या है? तो उनके सफ़रनामा का नाम है अक्स।
अगला सवाल, कमर जहाँ की हालात ज़िंदगी पर पांच जुमले लिखिए। देखिए कमर जहाँ की हालात ज़िंदगी के बारे में बताना है, वो कब पैदा हुई, ठीक है। तो कमर जहाँ समस्तीपुर ज़िला के एक गांव बुज़ुर्ग द्वार में उन्नीस सौ इक्यावन में पैदा हुई। बुज़ुर्ग द्वार जो है ना, एक मिनट छोटा कर दूँ, हाँ, हालात ज़िंदगी के बारे में यानी कि इनकी लाइफ के बारे में बताना है, तो वही लिखा गया है कि कमर जहाँ समस्तीपुर ज़िला के एक गांव बुज़ुर्ग द्वार में पैदा हुई और बुज़ुर्ग यहाँ पर दो बार लिखा गया है, उनका आबाई वतन है बुज़ुर्ग द्वार ही, बुज़ुर्ग द्वार ही उनका आबाई वतन है। और कमर जहाँ के वालिद का नाम सैयद अताउल हक था। गांव में सैयद अताउल हक खा, का ख़ानदान तालीम याफ्ता था। सैयद अताउल हक का जो ख़ानदान था बहुत ज़्यादा पढ़ा लिखा था, घर के लोग खुद भी तालीम याफ्ता थे, ठीक है, घर के लोग भी पढ़े लिखे थे और इल्म व अदब से दिलचस्पी भी रखते थे। कमर जहाँ भी इब्तदाई तालीम हासिल करने के बाद पटना आ गई और यहीं इंटर से पीएचडी तक पटना यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल की। तो ये हो गया कमर जहाँ की हालात और ज़िंदगी के बारे में। आप लोग इतना लंबा चौड़ा यहाँ पर लिखा हुआ है, आप लोग इसी तरह लिखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, सिराज की वालिदा अपने बेटे के घर उकताहट क्यों महसूस करने लगी? तो सिराज की वालिदा अपने बेटे सिराज के घर उकताहट इसलिए महसूस करने लगी कि वहाँ उन्हें कोई घरेलू जिम्मेदारी नहीं थी, सिर्फ खाना और आराम करना था, इसलिए उनकी ज़िंदगी में एक यकसानियत आ गई थी, जिसकी वजह से वह बेटे के यहाँ अफ्तार, एक मिनट, उकताहट, उकताहट महसूस कर रही थी। यहाँ पर गलती से अफ्तार टाइप हो गया है, उकताहट रहेगा, उकताहट, जिसके वजह से अपने बेटे के यहाँ उकताहट महसूस कर रही थी। देखिए यहाँ पर मैं आप लोगों को समझा दूँ कि सिराज की वालिदा अपने बेटे के घर इसलिए उकताहट महसूस कर रही थी ना, क्योंकि सिराज के घर सिराज की वालिदा यानी कि माँ या फिर उनके पिता यानी कि वालिद के लिए कोई घरेलू जिम्मेदारी ही नहीं थी। खाना बनाना या फिर जिस तरह होता है ना कि कोई काम करना, सिराज की वालिदा अपने बहू को बताती भी कि ऐसे नहीं ऐसा होना चाहिए, या फिर नौकरानी को ही बताती थी कि देखो कपड़ा इस तरह धो या फिर बर्तन इस तरह से मांजो, कहाँ कहाँ कपड़ा सुखाना है वगैरह वगैरह, जो भी काम ये डायरेक्शन भी देती थी सिराज की वालिदा यानी कि माँ। तो सिराज जो है वो मना करता था, बोलता था कि देखिए माँ, आपका अब ज़माना ख़त्म हो चुका है, अब आप लोग आराम कीजिए, हम लोग को ज़िम्मेदारी दीजिए, हम लोग करेंगे। और कोई भी काम सिराज या फिर सिराज की वाइफ जो है यानी कि सिराज की वालिदा की बहू, वो करने देते ही नहीं थे। सिराज की वालिदा चुपचाप बैठी रहती और यहाँ तक कि सिराज के पिताजी यानी कि वालिद भी चुपचाप बैठे रहते थे। घर में सिर्फ आराम करने और खाने के अलावा और कोई काम नहीं था उनका। वो उकताहट महसूस करने लगे कि यहाँ पर सिर्फ खाना है और आराम आराम करना है, हमें काम भी करने नहीं दिया जा रहा है, कोई जिम्मेदारी भी नहीं दे दी जा रही है, हमारे ये बहू और बेटे का घर है तो बहू और बेटे का ही इस पर हक होगा, बहू और बेटे जो है ना हमें कोई काम करने दे ही नहीं रहे हैं, तो इसीलिए ये दोनों उकताहट महसूस कर रहे थे। लंबा चौड़ा वो आप लोगों को लिख देना है, अगर आप लोग इससे भी लंबा चौड़ा लिखना चाहें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, आप लोग अपने हिसाब से लिख सकते हैं।
सवाल नंबर 24 कि ग्लोबल वार्मिंग क्या है? तो गुज़श्ता लगभग निस्फ़ सदी से हमारी ज़मीन का दर्जा हरारत तेज़ी से बढ़ रही है। ज़मीन के इस दर्जा हरारत में जो औसत इजाफ़ा हो रहा है, औसत इजाफ़ा हो रहा है, उसे माहिरीन माहौलियत ने तमाज़त अर्ज़ी में तदरीजी इजाफ़ा यानी ग्लोबल वार्मिंग के नाम से याद किया है। आज पूरी दुनिया में ग्लोबल वार्मिंग एक संगीन संगीन मसला बन चुका है जिससे सारी दुनिया परेशान परेशान है। ठीक है, तो यहाँ पर बताया गया कि ग्लोबल वार्मिंग क्या है। तो लगभग बहुत मतलब बहुत सालों से ज़मीन का जो दर्जा हरारत है यानी कि ज़मीन का टेम्परेचर, धरती का, पृथ्वी का जो टेम्परेचर है वो धीरे धीरे बढ़ रहा है। जितने भी साइंटिस्ट हैं, वैज्ञानिक, वो ज़मीन के इस बढ़ते हुए तापमान को ग्लोबल वार्मिंग का नाम दिया है। तमाजत अर्जी आप बोल सकते हैं या फिर ग्लोबल वार्मिंग, बात एक ही है। तो ग्लोबल वार्मिंग किसे कहते हैं? ज़मीन का, धरती का, पृथ्वी का टेम्परेचर जो तापमान धीरे धीरे बढ़ रहा है उसी को कहते हैं हम लोग ग्लोबल वार्मिंग। और ग्लोबल वार्मिंग जो है ना अभी के समय में एक संगीन मसला बन चुका है, एक सीरियस मसला बन चुका है जिससे सारी दुनिया परेशान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 25 कि ग्रीन हाउस गैस में कौन कौन सी गैस है? बुनियादी तौर पर मीथेन गैस को ग्रीन हाउस गैस कहा जाता है। जवाब में लिखा है ग्रीन हाउस गैस जो है ना इसमें कौन कौन सी गैस है, ढेर सारी गैस है, लेकिन बुनियादी तौर पर मेनली मुख्य तौर से बात की जाए तो मीथेन गैस जो है ना इसको ग्रीन हाउस गैस कहा जाता है क्यों, क्योंकि यही है मेन। और उसके बाद से लेकिन ग्रीन हाउस गैस में और भी गैस शामिल है जैसे कि नाइट्रिक ऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह वगैरह ढेर सारी, ओजोन भी आ जाएगा। तो लेकिन मेनली बात की जाए तो मीथेन गैस को ही ग्रीन हाउस गैस कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number 26 on the screen है। डॉक्टर अब्दुल मुगनी की दो किताबों के नाम लिखिए। पहला का नाम लिखा हुआ है मुय्यार अक़दार और दूसरा का नाम है इकबाल और आलमी अदब। डॉक्टर मुगनी की, डॉक्टर अब्दुल मुगनी की दो किताबों का नाम ये लिख देना है, मुय्यार व अक़दार और दूसरा का नाम इकबाल और आलमी अदब। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सवाल नंबर 27, ग्लोबल वार्मिंग से बचने के लिए तलबा को अबुल कलाम साहब ने कौन सा जादू मंत्र बताया? ग्लोबल वार्मिंग से बचने के लिए जितने भी छात्र थे, छात्रों को, स्टूडेंट को अबुल कलाम आज़ाद जो थे, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, वो कौन सा जादुई मंत्र बताए थे? तो देखिए, ग्लोबल वार्मिंग से बचने के लिए तलबा को अबुल कलाम साहब ने यह जादुई मंत्र बताया था कि 10 से 17 साल के उम्र वाले 20 लाख बच्चे सिर्फ 5-5 दरख्त यानी कि पेड़ लगा दें तो हम ग्लोबल वार्मिंग जैसे मसला से अपने आप को महफूज रख पाएंगे। यही था जादुई मंत्र। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो है ना वो यह जादुई मंत्र बताए थे कि 10 से 17 साल के जितने भी बच्चे हैं, 10 से 17 साल की उम्र वाले बच्चे, वो 20 लाख बच्चे, 20 लाख बच्चे, ठीक है, 20 लाख बच्चे अगर 5-5 दरख्त लगा दें तो ग्लोबल वार्मिंग जैसे मसला से बचा जा सकता है, क्योंकि जितना ही ज़्यादा दरख्त रहेगा, पेड़ रहेगा, उतना ही ग्लोबल वार्मिंग जो है ना कम होते चला जाएगा। तो ये थी बात।
सवाल नंबर 28, सर सैयद की ज़िंदगी के बारे में पांच जुमले लिखिए। सर सैयद अहमद ख़ां के बारे में बताना है पांच सेंटेंस में। तो देखिए लिखा है, सर सैयद अहमद ख़ां की शख्सियत को हिंदुस्तान में तारीख़ी हैसियत हासिल है। उनकी पैदाइश दिल्ली के एक तालीम याफ्ता घराने में 1817 में हुई। उनके वालिद का नाम मेर, मीर मुतक्की था और वालिदा का नाम अज़ीज़ुन्निसा बेगम था। सर सैयद की तालीम और तरबियत और ज़हीन साजी में उनकी वालिदा का बहुत बड़ा रोल था। मुलाजमत से सबकदोशी के बाद सर सैयद ने मुसलमानों की तालीम के लिए अलीगढ़ में कॉलेज खोला, जो आगे चलकर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के नाम से मशहूर हुआ। ये लिखा गया है सर सैयद के बारे में, सर सैयद अहमद खां के बारे में, तो आप लोग इस तरह लिख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुकैया भाभी को सोने की चूड़ियों को क्यों फ़रोख्त करवाना पड़ा? तो सम्मी की फ़ीस अदा करने के लिए रुकैया भाभी को अपनी सोने की चूड़ियों को फ़रोख्त करवाना पड़ा। रुकैया भाभी जो है ना अपनी अपनी बेटी की वो सोने की चूड़ियाँ थी, तो इसलिए फ़रोख्त करवाई, इसलिए बेच दी ताकि सम्मी की जो है ना फ़ीस, सम्मी की फ़ीस अदा नहीं करना था, सम्मी की भाई की फ़ीस अदा करना था। सम्मी का जो भाई था ना उसका फ़ीस नहीं, अ, नहीं भरा पाया था, तो फॉर्म भरना, फॉर्म भरने के लिए फ़ीस लग रहा था आप बोल सकते हैं, तो वही फ़ीस भरने के लिए, फ़ीस अदा करने के लिए रुकैया भाभी जो है ना अपने सोने की चूड़ियाँ दे दी सम्मी को और बोली कि इसको फ़रोख्त करवा कर अपने भाई का फॉर्म भर देना, जो भी फीस अदा करना है वो अदा कर देना। ठीक है, शबनम कमाली की पैदाइश कब और कहाँ हुई? शबनम कमाली की पैदाइश उन्नीस सौ अड़तीस ईस्वी में ज़िला सीतामढ़ी में हुई थी। आगे बढ़ते हैं, सुहैल अज़ीम आबादी की पैदाइश कब और कहाँ हुई? सुहैल अज़ीम आबादी की पैदाइश उन्नीस सौ ग्यारह में पटना में हुई थी। आगे बढ़ते हैं फटाफट, शहबाज़ की दो किताबों के नाम लिखिए। तो शहबाज़ की दो किताब का नाम लिखा हुआ है, पहला है ख़यालात शहबाज़ और दूसरा है तफरीहुल क़ुलूब। याद रखना है, सारा क्वेश्चन मस्ट भी यही है। ठीक है, शहबाज़ ने शायरी में किन शोरा की तकलीद की है, ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो शहबाज़ ने अपनी शायरी में नज़ीर अकबर आला, नज़ीर अकबर आबादी और अकबर इलाहाबादी की तकलीद की है। ध्यान से सुन लीजिए और इसको देख लीजिए। शहबाज की, शहबाज जो है ना वो शायरी में किन शोरा की तकलीद किए हैं? तो शहबाज ने अपनी शायरी में नज़ीर अकबर आबादी और अकबर इलाहाबादी, नज़ीर अकबर आबादी और अकबर इलाहाबादी, इन दोनों जो है ना शायर की तकलीद किए हैं। अगला क्वेश्चन, सर सैयद ने साइंटिफिक सोसाइटी का क़याम कहाँ किया है? सर सैयद ने साइंस, साइंटिफिक सोसाइटी का क़याम किए थे गाज़ीपुर में। तो लिख दिया गया है यहाँ पर सर सैयद अहमद ख़ान ने साइंटिफिक सोसाइटी का क़याम गाज़ीपुर में किया। अगला सवाल, ज़िंदगी, ज़िंदगानी बेनज़ीर के मुसन्निफ़ कौन हैं? ज़िंदगानी बेनज़ीर के राइटर कौन है, लिखने वाले कौन हैं? जवाब में है Abdul Ghafoor Shahbaz. Next question on the screen है, सर सैयद का इंतकाल कहाँ हुआ और उनकी कब्र कहाँ है? सर सैयद का इंतकाल अलीगढ़ में हुआ और उनकी कब्र अलीगढ़ में ही है। ठीक है, ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है।
Urdu का पहला नक्काद किसे कहा जाता है? तो उर्दू का पहला नक्काद हाली को कहा जाता है। ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो इसको भी आप लोग याद करते चलिए। देखिए जितना भी अभी मैं करा रही हूँ ना, ये सारा का सारा मोस्ट इंपॉर्टेंट है ना, तो सिर्फ इसी को नहीं, सारे क्वेश्चन को वन बाई वन करके आप लोग याद करते चलिए। सारा का सारा क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग को याद करते चलना है, एक भी क्वेश्चन छोड़ना नहीं है आप लोगों को, एक भी क्वेश्चन आप लोगों को नहीं छोड़ना है, सारा का सारा याद करते चलना है। चलिए सवाल नंबर थर्टी एट कि भीमराव अंबेडकर के वालिदीन का नाम बताइए। हाँ, ये तो मैं आप लोग को पिछला सवाल में पूछा गया था, भीमराव अंबेडकर के वालिदीन यानी कि माता पिता का नाम है, माता पिताजी का नाम है रामजी मालोजी सकपाल और माता जी का नाम है भीमबाई। तो यहाँ पर लिखा हुआ है भीमराव अंबेडकर के वालिदीन का नाम रामजी मालोजी सकपाल और भीमबाई था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भीमराव ने मज़ीद तालीम के लिए भीमराव मज़ीद तालीम के लिए कहाँ गए और उन्हें किस अवार्ड से नवाजा गया? तो भीमराव अंबेडकर जो है ना, देखिए यहाँ पर गलत टाइप हो गया है भीमराव, कोई दिक्कत नहीं है, उर्दू में इस तरह होता है। ठीक है, भीमराव मज़ीद हुसूल तालीम के लिए अमेरिका गए और उन्हें भारत रत्न से नवाजा गया। याद रखिएगा, अगर इस तरह से क्वेश्चन पूछता है कि भीमराव मज़ीद तालीम के लिए कहाँ गए और उन्हें किस अवार्ड से नवाजा गया, तो आप लोग को लिखना है भीमराव अंबेडकर हसूल तालीम के लिए अमेरिका गए और उन्हें भारत रत्न अवार्ड से नवाजा गया। चलिए अगला सवाल है सवाल नंबर चालीस, मुख्तसर अफसाना क्या है? मुख्तसर अफसाना किसे कहते हैं आपको बताना है। तो देखिए, मुख्तसर अफसाना जदीद तरीन अफसाना है जिसमें कम से कम वाक़ात, गिने चुने किरदार और हस्ब ज़रूरत कम से कम अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं। ज़िंदगी के किसी एक पहलू को उजागर किया जाता है। मुख्तसर अफसाना ज़्यादातर ज़्यादा से ज़्यादा आधा घंटे में पढ़ा जा सकता है। देखिए मुख्तसर एक होता है मुख्तसर तरीन, एक होता है मुख्तसर और एक होता है तवील। मुख्तसर तरीन यानी कि अति लघु उतरिया, मुख्तसर मतलब लघु उतरिया और तवील यानी कि दीर्घ उतरिया। तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि मुख्तसर अफसाना यानी कि लघु कहानी किसे कहते हैं, तो आप लोगों को पता होगा मुख्तसर अफसाना जो है ना ये जदीद तरीन अफसाना है, यानी कि अभी मॉडर्न अफसाना है, अभी के ज़माने में सबसे ज़्यादा इसी तरह का अफसाना, इसी तरह का कहानी लिखा जा रहा है। मुख्तसर अफसाने में क्या होता है, कम से कम वाक़ात होता है, यानी कि बहुत लंबा ये कहानी नहीं होता है, एकदम शॉर्ट, पूरा शॉर्ट नहीं, एकदम छोटा भी नहीं और एकदम बहुत लंबा भी नहीं, ये मिडिल होता है आप बोल सकते हैं। तो इसमें गिने चुने वाक़ात होते हैं, कम से कम वाक़ात और ज़रूरत के हिसाब से कम से कम अल्फाज का इस्तेमाल किया जाता है और ज़िंदगी के किसी एक पहलू को उजागर किया जाता है। और ये जो कहा अफसाना यानी कि मुख्तसर कहानी होता है ये ज़्यादा से ज़्यादा आधे घंटे में पढ़ा जा सकता है, आधे घंटे में ये कंप्लीट हो जाता है कहानी, इसी को कहते हैं हम लोग मुख्तसर अफसाना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कमर जहाँ की कहानी कटी हुई शाख में किसी समाजी, किसी नहीं किस, ठीक है, यहाँ पर किस रहेगा, किस समाजी मसले की निशानदही की गई है। यानी कि यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कमर जहाँ की जो कहानी है ना, कटी हुई शाख, इस कटी हुई शाख नाम की कहानी में किस समाजी मसले की निशानदेही की गई है, यानी कि किस तरह के समाजी मसले को इस कहानी में दिखाया गया है। तो जवाब में देखिए लिखा गया है कि इस कहानी में कहा गया है कि इंसान दौलत कमाने की हवस में जन जन्नत निशान वतन को छोड़कर, अच्छा हाँ, जन्नत निशान वतन को छोड़कर अरब, ईरान और अमेरिका चला जाता है, मगर वह ज़िंदगी उसे रास नहीं आती, एक ना एक दिन उसे अपने वतन वापस लौटना ही पड़ता है। तो यहाँ पर बताया गया, इस कहानी में कहा गया है कि इंसान दौलत कमाने के हवस में, इस कटी हुई शाख नाम की कहानी में अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं, मैं पढ़ा चुकी हूँ, अगर पढ़े हैं तो जानते होंगे, इस कहानी में ना एक इंसान के बारे में बताया गया है कि वो इंसान दौलत कमाने की, दौलत, इज्जत और पैसा कमाने की लालच में, हवस में वो अपना वतन छोड़ करके, अपने माँ बाप को छोड़ करके, अपने दोस्तों को छोड़ करके, अपने वतन को छोड़ करके दूसरे वतन चला जाता है, अरब, ईरान, अमेरिका वगैरह, और वहाँ पर जाकर खूब पैसा कमा लेता है, लेकिन फिर भी वहाँ पर उसकी ज़िंदगी जो है ना रास नहीं आती है, फिर भी उसको सुकून नहीं मिल पाता है। एक ना एक दिन वो अपने वापस अपने वतन वापस ज़रूर लौटता है, ये कहानी में बताया गया है। तो वही यहाँ पर बोला जा रहा है कि कितना भी इंसान दौलत कमाने के हवस में कहीं पर भी चला जाए, दूसरे वतन चला जाए, अरब, ईरान, अमेरिका, लेकिन एक ना एक दिन उसे अपने वतन वापस लौटना ही पड़ता है, जिस तरह उस इंसान को लौटना पड़ा। वो गया था, बहुत ज़्यादा पैसा कमाया, लेकिन फिर भी उसे रास नहीं आया, उसको सुकून नहीं मिल रहा था, और फिर वो अपने वतन वापस लौट आया। जब वापस लौटा तो उसके जो माता पिता थे वो भी उसको पहचान ना सके, ठीक है, और उसके जो दोस्त थे वो भी उसको पूछ नहीं रहे थे, क्योंकि छोड़ कर गया था ना, दोस्त मना करते रह गए, लेकिन फिर भी वो दौलत पाने की लालच में चला गया दूसरे वतन। वही बात है। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर फोर्टी टू कि महमूद का दोस्त अजीम महमूद को कहाँ ले जाना चाहता था और क्यों? तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है कि अजीम चाहता था कि महमूद लड़कियों से मेल जोल बढ़ाए, मिलजुल, हाँ, अजीम चाहता था, जो कि महमूद का दोस्त था अजीम, वो चाहता था कि महमूद लड़कियों से मेल जोल बढ़ाए और उनका कर्ब हासिल करे। इस ख्याल से वह महमूद को नुमाइश की सैर कराना चाहता था। महमूद, यहाँ पर महमूद की जगह अमरूद लिखा गया है, <laughs> कोई दिक्कत ही नहीं है, यहाँ पर समझिए महमूद रहेगा, ठीक है। तो इस ख्याल में महमूद को अजीम जो है ना नुमाइश की सैर कराना चाहता था और वहीं करीब के एक रेस्टोरेंट में महमूद को खालिद से मिलाने के लिए, मतलब खालिद से मिलाना चाहता था।
ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा गलत टाइप हो गया है। और बात है कि अज़ीम से वादा कर लेने के बावजूद महमूद आधे रास्ते से लौट आता है, जैसे कोई बहुत बड़ा गुनाह कर बैठ, मतलब बहुत बड़ा गुनाह करने जा रहा हो। थोड़ा सा यहाँ पर आप बोल सकते हैं गलत टाइप हो गया, उर्दू टाइपिंग इसी तरह से होती है। देखिए इसको मैं आप लोगों को अपनी ज़ुबान से ही बता दे रही हूँ। महमूद का जो दोस्त था ना अज़ीम, वह महमूद को ले जाना चाहता था कहाँ, तो नुमाइश की सैर कराना चाहता था और पास करीब ही में एक रेस्टोरेंट था, रेस्टोरेंट में महमूद को बुलाया और वो एक खालिदा नाम की लड़की थी उससे मिलाना चाहता था महमूद को। महमूद भी वादा कर लिया, ठीक है मैं उस रेस्टोरेंट में आऊँगा, लेकिन फिर भी जब महमूद जा रहा था तो आधे रास्ते में उसको ऐसा लगा कि वो कोई गुनाह करने जा रहा हो, लड़की से मिलने जा रहा है, नहीं मुझे नहीं जाना चाहिए, और आधे रास्ते से ही जो है ना महमूद वापस लौट आता है। वही बात यहाँ पर बताया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43 कि सबसे बड़ा यार कौन है? वह लोग जो अनजाने में भला बुरा काम करते हैं। एक मिनट, यार नहीं, यहाँ पर इसको क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। सबसे बड़ा रियाकार कौन है, यार नहीं, सबसे बड़ा रियाकार कौन है, यहाँ पर बताना है कि सबसे बड़ा रियाकार कौन है। तो वह लोग जो अनजाने में भला बुरा काम करते हैं और अपने कामों को अपने कामों को ऐनकार सवाब बताते हुए, ऐसे लोग खुद फरेब में मुब्तला हैं और दूसरों को भी धोखा दे रहे हैं, उनसे बड़ा रियाकार कौन हो सकता है। देखिए यहाँ पर अपने ज़ुबान से मैं आप लोगों को बता दे रही हूँ, थोड़ा उर्दू में टाइपिंग गलत हो जाता है बट कोई दिक्कत ही नहीं है, समझिए। यहाँ पर सबसे बड़ा रियाकार कौन है, तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि वह लोग जो अनजाने में भला बुरा काम करते हैं और अपने कामों को लोगों को ऐसे दिखाते हैं ना जैसे कि वो बहुत सवाब वाला, मतलब बहुत ही अच्छा काम कर रहे हैं, और इस तरह के लोग जो है ना खुद तो फरेब में मुब्तला रहते ही हैं, खुद अपने आप को धोखा में रखते ही हैं, उसके साथ साथ दूसरे लोगों को भी धोखा दे रहे होते हैं, तो इनसे बड़ा रियाकार कौन हो सकता है। आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर 44, आशियाना का मरकज़ी ख्याल क्या है? हम बूढ़े हों या जवान, अपनी हैसियत के मुताबिक अपने सपनों का ताजमहल बनाते हैं और अपने घर की चार दीवारी के अंदर तन्हा हुक्मरानी करना चाहते हैं, इसमें किसी और की मुदाखलत हमें मंजूर नहीं। यही है आशियाना का मरकज़ी ख्याल, यानी कि आशियाना जो आप लोगों के बुक, आप लोगों के बुक में जो चैप्टर दिया गया है आशियाना, उसका मरकज़ी ख्याल यानी कि थीम बताना है कि आशियाना क्यों लिखा गया, आशियाना नाम का चैप्टर। तो यहाँ पर जवाब में लिखा हुआ है कि आशियाना इसलिए लिखा गया क्योंकि आशियाना का मतलब होता है घर, बूढ़े हो या फिर जवान, हर इंसान चाहता है कि उसका खुद का अपना घर हो, सपनों का ताजमहल बनाना चाहता है और अपने घर की चार दीवारी के अंदर रहकर ही अपने घर पर ही वो हुक्मरानी करना चाहता हो, हुक्म करना चाहता हो। तो यही बोला गया है यहाँ पर कि हम बूढ़े हो या फिर जवान, अपनी हैसियत के मुताबिक अपने सपनों का ताजमहल बनाते हैं और अपने घर की चार दीवारी के अंदर तन्हा हुक्मरानी करना चाहते हैं, जिसमें किसी की, किसी और की मुदाखलत की हमें मुदाखलत की हमें मंजूर नहीं, यानी कि कोई को, कोई और दखल अंदाजी ना करे। हम चाहते हैं कि हम अपने घर में ही हुक्म करें, हमारी मर्ज़ी चलेगी हमारे घर के अंदर, ठीक है। यही आशियाना नाम के चैप्टर से लोगों को बताने की कोशिश की गई है कि इंसान अपने घर में अपना हुक्म चलाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अफसाना फ़रार के किसी तीन किरदार का नाम लिखिए। तो लिखा हुआ है अफसाना फ़रार के तीन किरदार मंदरजा ज़ैल है। इसी तरह आप लोगों को भी लिखना है। अफसाना फ़रार के तीन किरदार यानी कि तीन कैरेक्टर मंदरजा ज़ैल हैं, यानी कि निम्नलिखित हैं। पहला है महमूद, दूसरा है खालिदा और तीसरा है अज़ीम। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निगार अज़ीम के पहले अफसानवी मजमुआ का नाम क्या था और वह कब शाये हुआ? निगार अज़ीम के पहले अफसानवी मजमुआ यानी कि पहला कहानी का किताब का नाम बताना है और वह कब शाये हुआ, यानी कि कब प्रकाशित हुआ। तो देखिए निगार अज़ीम का पहला अफसानवी मजमुआ यानी कि कहानी का किताब था अक्स और वो उन्नीस सौ नब्बे में शाये हुआ यानी कि प्रकाशित हुआ। आगे बढ़ते हैं। अब्दुल गफ़ूर शहबाज़ की कितनी शादी हुई थी और उनकी बीवियों के नाम क्या है? तो अब्दुल गफ़ूर शहबाज़ की दो शादियाँ हुई थी। यहाँ पर दो के जगह जो लिखा गया, इसी तरह होता है उर्दू में। दो शादियाँ हुई थी और उनकी बीवियों के नाम मंदरजा ज़ैल हैं। पहला, पहली बीवी का नाम है शमसुन्निसा और दूसरी बीवी का नाम है अशरफुन्निसा। शमसु शमसुन्निसा की जब मौत हो गई तो अब्दुल गफ़ूर शहबाज़ जो है ना दूसरी शादी कर लिए अशरफुन्निसा से। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 48, हाँ तो तनकीद के बारे में पांच जुमले लिखिए। यहाँ पर आप लोगों को तनकीद के बारे में पांच सेंटेंस लिखना है। तो देखिए लिखा हुआ है यहाँ पर, भले ही बोल दिया है पांच सेंटेंस लिखिए, लेकिन अगर ये दो और तीन नंबर वाला है ना, ज़्यादा लंबा नहीं भी लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। तो देखिए जवाब में लिखा है कि लफ्ज़ तनकीद नक़द से बना है, जिसके मानी खरे खोटे की पहचान के है। तनकीद किसे कहते हैं ये मैं आप लोगों को कितना बार बता चुकी हूँ, हज़ार बार बताई हूँ, चैप्टर पढ़ा रही थी तो। तो देखिए लफ्ज़ तनकीद नक़द से बना है, जिसका मानी क्या होता है, खरे खोटे की पहचान। इस अमल को अदब की इस्तिलाह में तनकीद कहते हैं। आमतौर पर किसी अदबी फ़न पारे पर तनकीद की जाती है और उसकी खामियों को उजागर किया जाता है। अब यहाँ पर मैं आप लोगों को अपने ज़ुबान से समझा दे रही हूँ कि तनकीद किसे कहते हैं। तनकीद जो है ना नक़द से बना है, जिसका मानी होता है खरे खोटे की पहचान करना। यानी कि कोई भी राइटर, वो कहानी लिखा हो, मजमून लिखा हो, खाका लिखा हो, खुद नविश्त लिखा हो, नज़्म लिखा हो, कुछ भी लिखा हो, ठीक है, उस लिखे हुए में क्या सही है और क्या गलत है, खरे खोटे की पहचान करना ही क्या कहलाता है, तनकीद कहलाता है। और जो तनकीद लिखता है उसे तनकीद निगार कहते हैं।
आगे बढ़ते हैं, आई थिंक आप लोगों को समझ में आ गया होगा। उनचास नंबर सवाल है कि ड्रामा की मुख्तसर तारीफ़ कीजिए। जवाब में है ड्रामा एक अदबी सिन्फ़ है, किसी अमल को करके दिखाने का नाम ड्रामा है। देखिए ड्रामा किसे कहते हैं, ड्रामा की मुख्तसर तारीफ़ यहाँ पर कर दिया गया है कि ड्रामा एक अदबी सिन्फ़ है, किसी अमल को करके दिखाने का नाम ही क्या है, ड्रामा है। ड्रामा किरदार की हरकत व अमल के ज़रिए पेश किया जाता है। किरदार ही अपने हरकत व अमल से मुआशरे और माहौल की अक्कासी करते हैं और ड्रामा के लिए स्टेज लाजमी अंसर है। ड्रामा किसी भी अमल को हरकत के मतलब करके दिखा कर करके दिखा देना ही क्या कहलाता है, ड्रामा कहलाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सवाल नंबर पचास कि गालिब ने अपने ख़ुतूत में किन बातों का इजहार किया है। तो जवाब में लिख दीजिए कि गालिब ने अपने ख़ुतूत में आ, क्या निजी, हाँ निजी बातों के अलावा मुआशरे के इनकलाबात और उसरी हैसियत के साथ साथ गदर के हालात भी देखे हैं और अपने रोज़ बरोज़ रोज़ व शब की बातें, हाँ रोज़ व शब की बातें भी तहरीर किए हैं। यहाँ पर बताया गया है कि गालिब अपने ख़ुतूत में निजी बातों के अलावा निजी भी बातें किए हैं, उसके अलावा मुआशरे के इनकलाबात उसरी हैसियत के साथ साथ गदर, उस, उस वक्त गदर का भी हमला हुआ था तो गदर के हालात को भी अपने ख़ुतूत में लिखे हैं, दिखाए हैं और अपने रोज़ बरोज़ रोज़ व शब की बातें भी तहरीर किए हैं यानी कि लिखे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, गालिब के ख़ुतूत के ज़ुबान पर पांच सूत्रे लिखे। ये तो मोस्ट भी है, ये क्वेश्चन कितना बार पूछा जा चुका है तो इसको भी आप लोग अभी के भी याद कर लें। गालिब के ख़ुतूत की ज़ुबान पर पांच जुमले पांच सतरे लिखना है आप लोगों को। तो देखिए जवाब में लिखा है कि गालिब के ख़ुतूत की ज़ुबान साफ़, सलेस और रवा है। इसी तरह आप लोगों को स्टार्टिंग करना है। गालिब के ख़ुतूत की ज़ुबान साफ़, सलेस और रवा है। हुदूद में बा बा मुहावरा, एक मिनट यहाँ पर क्या लिखा है जूम करें तो ज़रा, हाँ हुदूद में बा मुहावरा ज़ुबान इस्तेमाल किया है, ज़राफ़त की चाशनी भी मौजूद है और तहरीर का अंदाज़ मुकालमाती है। गालिब ने ख़ुद कहा है कि मैंने मुरासला को मुकालमा बना दिया। इसी तरह आप लोगों को भी लिखना है, गालिब के ख़ुतूत के ज़ुबान पर पांच सूत्रे लिखने के लिए बोलेगा तो इसी तरह आप लोगों को लिखना है कि गालिब के ख़ुतूत की ज़ुबान साफ़ है, सलेस है और रवा है। हुदूद में बा मुहावरा ज़ुबान इस्तेमाल किया है यानी कि मुहावरा भी रखे हैं गालिब अपने ख़ुतूत में, और ज़राफ़त की चाशनी भी मौजूद है, तहरीर का अंदाज़ मुकालमाती है। और गालिब तो खुद कहे हैं ना कि मैंने मुरासला को मकालमा बना दिया, ये ऑब्जेक्टिव में पूछ देता है किसने कहा है कि मैंने मुरासला को मकालमा बना दिया, और ऑप्शन में दिया रहेगा गालिब, तो गालिब आप लोगों को टिक करना है। यहाँ से ऑब्जेक्टिव भी मैं आप लोगों को बता दी जो कि सवाल उठाया जाता है इस तरह भी। आगे बढ़ते हैं, शहबाज ने अपनी बेटी को जिस बात की तलकीन की है उसे उजागर कीजिए। शहबाज अपनी बेटी को जो ख़त लिखे हैं उस ख़त में जिस बात की तलकीन किए हैं अपनी बेटी को वो बताना है आप लोगों को। तो जवाब में देखिए लिखा है, मज़कूरा ख़त में शहबाज ने अपनी बेटी को सबक याद करने और पढ़ने की तलकीन की है। शहबाज जो है ना अपनी बेटी को सबक याद करने और पढ़ने को की तलकीन की है, बताए हैं, ताकि मुस्तकबिल में उसकी ज़िंदगी रोशन और ताबनाक गुज़रे। अगला सवाल है कि मकतूब निगारी की मुख्तसर तारीफ़ कीजिए। अब यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि मकतूब निगारी किसे कहते हैं, मुख्तसर तारीफ़ करके, यानी कि ना ही बहुत ज़्यादा छोटा और ना ही बहुत ज़्यादा लंबा, एकदम मुख्तसर तारीफ़ करके आप लोगों को बताना है कि मकतूब निगारी आखिर है क्या चीज़। तो देखिए जवाब में लिखा है कि मकतूब निगारी अदब की एक नसरी सिन्फ़ का दर्जा रखती है। ख़त को एक ज़ाती सरगर्मी का नाम दिया गया है। ख़त को निस्फ़ मुलाकात भी कहा गया है क्योंकि इसके ज़रिए एक दूसरे के अहवाल से वाकफ़ियत हो जाती है। हाँ, तो देखिए मकतूब निगारी को आप ख़तूत निगारी भी बोल सकते हैं क्योंकि मकतूब निगारी और ख़तूत निगारी बात एक ही है, अब दोनों में से कोई भी बोल सकते हैं। तो वहीं पर बोला जा रहा है कि ख़तूत, ख़त को निस्फ़ मुलाकात भी कहा जाता है, यानी कि ख़त को आधी मुलाकात भी कहा जाता है क्योंकि लिखने वाला जो है ना वो सिर्फ अपने हालात के बारे में बताता है, पढ़ने वाले के हालात के बारे में कुछ नहीं जानता। जो पढ़ने वाला है वो लिखने वाले के हालात के बारे में जानता है, वो अपने हालात के बारे में लिखने वाले को नहीं बता पाता, इसीलिए ख़त को आधी मुलाकात कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। बेदी और कृष्णचंद्र की मुलाकात कहाँ हुई? जवाब में है बेदी और कृष्णचंद्र की मुलाकात लाहौर में हुई थी। मेहदी अफादी ने अपने ख़त में किन को मुखातिब किया है और क्या कहना चाहते हैं? तो देखिए जवाब में लिखा है कि मेहदी अफादी अपने दोस्त सैयद मकबूल अहमद समदानी को ख़त लिखा है, यानी कि अपने दोस्त मकबूल, सैयद मकबूल अहमद समदानी को मुखातिब किए हैं मेहदी अफादी अपने ख़त में, ठीक है। और उस ख़त में उन्होंने यह कहा है कि इंसान अपनी उम्र के आखिरी हिस्से में लायक तहसीन हो जाता है। जब उम्र की आखिरी हिस्से में जवानी की याद आती है तो ज़बरदस्त चोट लगती है। बोल रहे हैं मेहदी अफादी अपने ख़त में, जो कि वो मकबूल अहमद समदानी के लिए लिखे थे, उस ख़त में बोल रहे हैं कि उम्र के आखिरी हिस्से में जब जवानी की याद आती है ना तो ज़बरदस्त चोट लगती है, क्योंकि जब हम बूढ़े हो जाते हैं उस वक्त जवानी को याद करते हैं तो जो भी हम लोग जवानी में किए रहते हैं, ठीक है, वो याद आती है तो महसूस होता है कि कितना मतलब वक्त गुजर गया, अभी बूढ़े हो गए, अभी वैसा हम लोग कर नहीं सकते। तो वही बोल रहे हैं कि दिल पर बहुत ज़्यादा चोट लगती है। चलिए यहाँ पर ज़्यादा बात ना करते हुए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। बेदी किन किन दफातर में काम किए और वह लाहौर के किस महकमे में काम करते थे? तो Bedi post office, All India Radio Lahore, Jammu Kashmir radio और मरकज़ी हुकूमत के पब्लिसिटी डिपार्टमेंट में मुलाजमत किए। बेदी लाहौर के पोस्ट आ, एक मिनट, पोस्ट एंड हाँ पोस्ट एंड टेलीग्राफ के महकमा पोस्ट ऑफिस में काम करते थे। यहाँ पर बोला जा रहा है कि बेदी किन किन दफातर में काम किए और वह लाहौर के किस महकमे में काम करते थे। तो यहाँ पर बता दिया गया है Bedi post office, All India Radio Lahore, Jammu Kashmir radio और मरकज़ी हुकूमत के पब्लिसिटी डिपार्टमेंट में मुलाजमत करते थे, जॉब करते थे। और बेदी लाहौर के पोस्ट एंड टेलीग्राफ के महकमा पोस्ट ऑफिस में काम करते थे। तो इसी तरह आप लोग को आंसर लिख देना है। आगे बढ़ते हैं।
बिहार के अहद हाजिर के चंद मुमताज़ अफसाना निगारों के नाम लिखिए। यहाँ पर आप लोगों को क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि बिहार के अहद हाजिर चंद मुमताज़ अफसाना निगार, यानी कि बिहार के फेमस अफसाना निगार, कहानीकार का नाम आप लोगों को लिखना है। तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है, अहद हाजिर में भी अहद हाजिर में भी हाजिर के चंद, एक मिनट यहाँ पर कुछ तो गड़बड़ हुआ है। अहद हाजिर में बिहार के, यहाँ पर भी हाजिर दोबारा लिखा गया है। अहद हाजिर में बिहार के चंद मशहूर अफसाना निगार में शफ़ी जावेद, अहमद यूसुफ, ज़किया ज़किया मशहदी, शौकत हयात और हुसैनुल हक का नाम सरफहरिस्त है। यहाँ पर बताया गया है कि अहद हाजिर में बिहार के जो चंद मशहूर अफसाना निगार हैं, मशहूर कहानीकार, कहानी लिखने वाले, उनमें शफ़ी जावेद, अहमद यूसुफ, ज़किया मशहदी, शौकत हयात और हुसैनुल हक का नाम फ़रसत है, इनका नाम आता है। आगे सवाल अगला देखते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग के तशवीशनाक असरात क्या हैं। ठीक है, जवाब देखिए, ज़मीन का दर्जा हरारत बढ़ जाने से पौधों का ख़त्म हो जाना, तूफ़ान, सैलाब और कहत का सामना जैसे हालात व हादसात का हम शिकार हो रहे हैं, यह तशवीशनाक अम्र है। यहाँ पर पूछा गया है कि ग्लोबल वार्मिंग के तशवीशनाक असरात क्या है, यानी कि खौफनाक बात क्या है, ग्लोबल वार्मिंग से क्या हो सकता है। तो वही बताया गया है कि ज़मीन का दर्जा हरारत बढ़ जाने की वजह से, धरती का, पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ने की वजह से ग्लोबल वार्मिंग बढ़ता है। ग्लोबल वार्मिंग बढ़ने की वजह से पौधों का ख़त्म हो जाना, तूफ़ान, सैलाब और कहत का सामना जैसे हालात व हादसात का हम शिकार हो रहे हैं। यही है तशवीशनाक बात, ख़तरनाक बात हमारे लिए। ठीक है, बर्फ़ पिघलेगा, ग्लेशियर वगैरह, जिससे पानी का स्तर, जल का स्तर बढ़ेगा और शहर जो कि जो कि द्वीप है, छोटे छोटे द्वीप या फिर आप बोल सकते हैं क्या बोला जाता है उसको, मालदीव वगैरह, तो उनके डूबने की शंका, खतरा बहुत ज़्यादा है। अदब की पहचान पर मुख्तसर रोशनी डालिए। जवाब में लिखा हुआ है, अदब की पहचान डॉक्टर अब्दुल मुगनी का अदबी मजमून है। अब्दुल मुगनी ने इस मजमून में इस बात पर जोर दिया है कि तहरीरी तहरीर अदबी नहीं होती और हर अदब का मुयारी होना भी लाजमी है। हर वह फ़नी नमूना जिसे पढ़कर हमारे अंदर सुरूर व इनबसात महसूस हो और साथ ही हम आसूदगी का एहसास भी करें, वह अदब के ज़ुमरे में शामिल है। हर वह, क्या लिखा गया है, हर वह फ़नी नमूना जिसे पढ़कर हमारे अंदर सुरूर व इनबसात महसूस हो, साथ ही हम आसूदगी, सुकून महसूस करें, टेंशन फ्री हो जाए, ठीक है, जिसे पढ़ने के बाद, ठीक है, खुश हो जाएं हम लोग, ठीक है, उससे हम क्या कर सकते हैं, अदब में शामिल कर सकते हैं, अदब के ज़ुमरे के अंतर्गत रख देते हैं। अदब इंसान की ज़हरी और ज़हनी और रूहानी तरबियत करता है। अदब जो तहज़ीब इंसान भी बनाता है और हमें महफूज बनाने में मुआवन व मददगार भी होता है।
अदब इन, अदब जो है ना इंसान के अंदर रहनी चाहिए और अदब ही इंसान को तहज़ीब इंसान बनाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Urdu के पांच मज़ाहिया शायरों के नाम बताइए। Urdu के किसी पांच मज़ाहिया शायरे, शायरों यानी कि जो मज़ाहिया शायर है, मज़ाहिया का मतलब होता है हंसी मजाक, जो कि हंसी मजाक वाला क्या करते हैं, शेर लिखते हैं, उन शायरों का नाम आप लोगों को लिखना है, पांच मज़ाहिया शायरों का नाम। तो देखिए, पहला में है दिलावर फ़िगार, दूसरे में है रज़ा नकवी, तीसरे में है अकबर इलाहाबादी, चौथे पर है सैयद मोहम्मद जाफ़री और पांचवें पर है नाजिर ख़यामी। तो ये है पांच मज़ाहिया शायरों के नाम। आगे बढ़ते हैं, निदा फाजली को कौन कौन से अवार्ड मिले? निदा फाजली को साहित्य अकेडमी अवार्ड, शिखर सम्मान गालिब अवार्ड और खुसरू अवार्ड मिले थे। इस तरह आप लोगों को लिख देना है। निदा फाजली ने मशरिक व मगरिब के किन किन मुल्कों में हिंदुस्तानी अदबी की नुमाइंदगी की है? निदा फाजली जो है ना मशरिक व मगरिब, मगरिब के किन किन मुल्कों में हिंदुस्तानी अदबी की नुमाइंदगी की है, बताना है आप लोगों को। तो देखिए यहाँ पर लिखा है यूएसए, यूएई, जर्मनी, बांग्लादेश, पाकिस्तान, इंग्लैंड और मॉरिशस वगैरह में हिंदुस्तानी अदबियों की नुमाइंदगी की है, किए हैं निदा फाजली। तो इसी तरह आप लोगों को भी लिख देना है। थोड़ा सा Urdu टाइपिंग में मिस्टेक हो गई है तो आप लोग जब लिखिएगा तो अपने हिसाब से सुधार कर लिखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चकबस्त का इंतकाल कब और कहाँ हुआ? तो चकबस्त का इंतकाल हुआ था उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में रायबरेली में। अगला सवाल है, चकबस्त के गज़लों में किस शायर का रंग मिलता है? तो वो है आतिश। चकबस्त की गज़लों में आतिश का रंग देखने को मिलता है। सवाल नंबर 65, पैंसठ नंबर सवाल है कि शख्सी मरसिया किसे कहते हैं? तो देखिए, शुहदाए करबला और इमाम हुसैन के अलावा बाकी लोगों की मौत पर अगर रंज व गम का इजहार नज़्म की सूरत में किया जाता है तो उसे शख्सी मरसिया का नाम दिया गया है। देखिए, शुहदाए करबला यानी कि करबला में शहीद होने वाले जितने भी लोग हैं और इमाम हुसैन के अलावा जितने भी नॉर्मल लोग हैं, बाकी लोग, ठीक है, शुहदाए करबला, करबला में शहीद होने वाले और इमाम हुसैन के अलावा जितने भी नॉर्मल लोग हैं, बाकी लोग, उनकी मौत पर अगर रंज व गम का इजहार नज़्म की सूरत में किया जाता है यानी कि कविता के अंदाज़ में कर दिया जाता है तो उस कविता को हम लोग बोलते हैं शख्सी मरसिया। क्या कहते हैं? शख्सी मरसिया। मिर्ज़ा शौक लखनवी ने सौदागर की लड़की की आंखों की मिसाल किस चीज़ से दी है? तो मसनवी निगार जो है यानी कि मिर्ज़ा शौक लखनवी, वो सौदागर की लड़की की आंखों की मिसाल हिरण की आंखों से दी है। इसी तरह आप लोगों को भी आंसर लिखना है। क्वेश्चन नंबर 67, नसीम की पैदाइश कब हुई और उनकी वालिदा का नाम क्या था? तो नसीम की पैदाइश 1811 में हुई थी और उनकी वालिद का नाम, वालिदा नहीं वालिद, वालिद यानी कि पिताजी का नाम, पिताजी का नाम गंगा प्रसाद कोल था। 68 नंबर सवाल है कि गुलजार नसीम में किस वाक़ये को नज़्म किया गया है? ये जो मसनवी है गुलजार नसीम, इसमें किस वाक़ये को दिखाया गया है, बताया गया है? तो ज़ेर निसाब मसनवी में दारुल खिलाफत ज़ैनुल मुल्क में बकावली का पहुंचना और वज़ीर होकर अपने महबूब ताजुल मुल्क की तलाश को इस मसनवी में पेश किया गया है। जो गुलजार नसीम नाम का मसनवी है, इसमें बकावली की कहानी बताई गई है, जो कि एक परी रहती है। तो बकावली जो है ना, वो अपने महबूब ताजुल मुल्क की तलाश में जाती है, तो फिर उसको पता चलता है कि उसका जो महबूब है ताजुल मुल्क, वो ज़ैनुल मुल्क की मुमलकत में है। तो वही जाती है ज़ैनुल मुल्क की मुमलकत में और वहाँ पर जाकर अपने महबूब को ढूंढती रहती है, तलाश करती रहती है। वही वाक़या उस मसनवी में बताया गया है। बकावली अपने महबूब की तलाश के लिए क्या क्या करती है? तो बकावली अपनी महबूब को जंगल जंगल और बयाबानों में इधर उधर भटकता और तलाश करते हुए करती रहती है। मतलब बकावली जंगल जंगल घूमती है, मतलब आसमान आकाश पाताल एक कर देती है अपनी महबूब को ढूंढने के लिए, बयाबानों में इधर उधर भटकती रहती है, तलाश करती रहती है अपनी महबूब को, ठीक है, चप्पा चप्पा छान मारती है, लेकिन उसका महबूब कहीं नहीं मिलता है। मुबारक अज़ीम आबादी कहाँ पैदा हुए और उनका इंतकाल कब हुआ? तो मुबारक अज़ीम आबादी ताजपुर ज़िला दरभंगा में पैदा हुए और उनका इंतकाल उन्नीस सौ अंठावन में हुआ था। अगला सवाल देखते हैं, सवाल नंबर 69 कि Urdu शायरी और फ़ारसी शायरी में मुबारक अज़ीम आबादी के उस्ताद कौन थे? Urdu शायरी और फ़ारसी शायरी में मुबारक अज़ीम आबादी के उस्ताद यानी कि टीचर कौन थे? तो Urdu शायरी में मुबारक अज़ीम आबादी के उस्ताद थे, टीचर थे दाग दहलवी और फ़ारसी शायरी में थे अब्दुल हमीद परेशान। मुबारक अज़ीम आबादी का शेरी मजमुआ का नाम क्या है और वह कब शाये हुआ? तो मुबारक अज़ीम आबादी के शेरी मजमुआ यानी कि शेर व शायरी का किताब का नाम है जलवा दाग, जो कि उन्नीस सौ इक्यावन में शाये यानी कि प्रकाशित हुआ था। अहमद फ़राज़ की पैदाइश कब और कहाँ हुई? अहमद फ़राज़ की पैदाइश उन्नीस सौ तैंतीस में पेशावर में हुई थी। याद रखना है, सारा क्वेश्चन मस्ट वी आई है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एक एक क्वेश्चन का आंसर आप लोग को ध्यान से देखना है, याद करते चलना है, एक भी क्वेश्चन आप लोग को छोड़ना नहीं है। चलिए क्वेश्चन नंबर 72, बहत्तर नंबर सवाल कि अहमद फ़राज़ बुनियादी तौर पर किस मिजाज के शायर हैं? तो अहमद फ़राज़ बुनियादी तौर पर रूमानी मिजाज के शायर हैं और वह औरतों के हुस्न व जमाल से बहुत ज़्यादा मुतासर दिखाई देते हैं। हसन नईम की पैदाइश कहाँ हुई और उनका इंतकाल कहाँ हुआ? तो हसन नईम पटना में पैदा हुए और उनका इंतकाल उन्नीस सौ इक्यानवे में मुंबई में हुआ। अगर आप लोग को धुंधला दिखाई दे रहा होगा ना, तो आप लोग क्वालिटी बढ़ा लीजिए, चार सौ अस्सी पिक्सल में कर कर देखेंगे, साफ और क्लियर दिखाई देगा, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लोगों का कमेंट आता है कि धुंधला दिखाई दे रहा है, ठीक है, तो आप लोग क्वालिटी बढ़ा लीजिए। परवीन शाकिर की पैदाइश कब और कहाँ हुई? परवीन शाकिर पाकिस्तान के कराची में उन्नीस सौ बावन में पैदा हुए थे।
पैदा हुई थी। ये क्या है? औरत है, परवीन शाकिर एक खातून है। तो ये पाकिस्तान के कराची में उन्नीस सौ बावन में पैदा हुई थी। इरफान सिद्दीकी ने कालिदास का ड्रामा मालविका अग्निमित्रम का तर्जुमा किस नाम से किया? ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, मस्ट भी यही है, ये भी सारा क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सभी को आप लोगों को याद करते चलना है। तो देखिए इसका जवाब है कि इरफान सिद्दीकी ने कालिदास का ड्रामा जो मालविका अग्निमित्रम है उसका तर्जुमा यानी कि ट्रांसलेट किए थे मालिका अग्निमित्र के नाम से, मालिका अग्निमित्र के उन्वान से, टाइटल से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ज़फ़र गोरखपुरी की पैदाइश कब और कहाँ हुई? ज़फ़र गोरखपुरी की पैदाइश उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में गोरखपुर में हुई थी। सवाल नंबर 77, सतहत्तर नंबर सवाल कि ज़फ़र गोरखपुरी की शायरी की सबसे बड़ी खसूसियत क्या है, विशेषता बताना है ज़फ़र ज़फ़र गोरखपुरी की शायरी की। तो ज़फ़र गोरखपुरी की शायरी की सबसे बड़ी खसूसियत क्लासिकल और जदीद शायरी के साथ साथ किए गए उनके तजर्बा का खूबसूरत मिलान है। इसी तरह आप लोगों को भी लिख देना है। शबनम कमाली के तीन शेरी मजमुआ का नाम लिखिए, तीन शेर व शायरी की किताब का नाम बताना है। तो देखिए शबनम कमाली के तीन शेर व शायरी का किताब का नाम दर्ज ज़ैल है, नीचे दिया गया है। पहला का नाम है अनवार अकीदत, दूसरा का नाम है शोभा अकीदत, तीसरा का नाम है फिरदौस अकीदत। हो गया ख़त्म बात, आगे बढ़ते हैं। मुखम्मस नज़्म किसे कहते हैं? मुखम्मस, इसको मखमस ही पढ़ा जाता है, ठीक है। मखमस नज़्म किसे कहते हैं? तो मखमस शायरी की एक आयत है। अरबी में खम्स के मानी पाँच के होते हैं, ठीक है। मखमस शायरी की एक आयत है, अरबी में खम्स के मानी क्या होते हैं? पाँच, यानी पाँच मिसरे की नज़्म को मखमस कहते हैं। पाँच मिसरे की नज़्म को क्या कहते हैं? कविता को मखमस कहते हैं। मखमस के तीन मिसरे हम काफिया और वह हम रदीफ़ होते हैं और बाद के दोनों मिसरे भी हम काफिया और रदीफ़ होते हैं। आगे बढ़ते हैं। निदा फाजली ने शायरी की किस सिन्फ में तबा आजमाई है? निदा फाजली ने शायरी में गज़ल और नज़्म के अलावा दोहे भी कहे, इस तरह उन्होंने दोहे की सिन्फ पर भी तबा आजमाई है। ज़ैनुल मुल्क की मुमलकत में, ठीक है, ज़ैनुल मुलूक की मुमलकत में पहुंचकर बकावली को क्या महसूस हुआ? जवाब में है, बकावली जब महबूब की तलाश में ज़ैनुल मुल्क की मुमलकत में पहुंचती है तो उसने वहाँ देखा कि सब लोग खुशियाँ मना रहे हैं और चारों तरफ खुशियाँ ही खुशियाँ हैं, बागों में फूल खिले हुए हैं। ये हो गया आंसर। गज़ल अरबी के किस सिन्फ से माखूज़ है? तो गज़ल अरबी कसीदे के तशबीब से माखूज़ है। देखिए ये भी मोस्ट वी है, ये कितना बार पूछा जा चुका है। तशबीब का तशबीब का ताल्लुक शबाब यानी जवानी के जज्बात से है और जवानी के जज्बात में हुस्न व इश्क की कैफियत शामिल होते हैं, होती हैं। और यही बात है कि गज़ल में भी इसी तरह के कैफियत देखने को मिलते हैं, ठीक है। सिन्फ़ मसनवी पर पांच जुमले लिखिए।
मसनवी असनाफ़ शायरी की एक मशहूर सिन्फ़ है। मसनवी वह पैकर है जिसमें हर शेर के दोनों मिसरे हम काफ़िया होते हैं, लेकिन हर शेर के बाद काफ़िया बदलता है और दो दो मिसरों की रिवायत से इसका नाम मसनवी तय हुआ, क्योंकि मसनवी के माने दो दो किया गया है। मसनवी किसे कहते हैं, गज़ल किसे कहते हैं, ये हर एक चीज़ मैं आप लोगों को चैप्टर पढ़ाई हूँ तो बता चुकी हूँ। यहाँ पर फ़िलहाल जो लिखा है आप लोग इसको याद कर लीजिएगा, ठीक है। पढ़े हैं तो फिर आप लोगों को समझ में भी आ जाएगा जो भी मैं लिखी हूँ। सवाल नंबर 84 कि सलाम मछली शहरी की ज़िंदगी पर, पर पांच जुमले लिखना है। सलाम मछली शहरी की ज़िंदगी पर पांच सेंटेंस लिखना है। तो देखिए लिखा हुआ है, असल नाम अब्दुल सलाम था, अदबी नाम सलाम मछली शहरी से मशहूर हो गए। घर की मुआशी हालत अच्छी नहीं थी इसलिए ज़्यादा तालीम हासिल न कर सके। सियासत से दिलचस्पी थी। तहरीक आज़ादी हिंद के ताल्लुक से बिहार बहुत सारी नज़में कही। तहरीक आज़ादी जो हिंदुस्तान की आज़ादी के लिए तहरीक यानी कि आंदोलन आंदोलन चल रहा था, तो उस आंदोलन से ताल्लुक़ संबंधित बहुत सारी ये नज़में यानी कि कविता लिखे थे और उन्हें मंजूम खतूत लिखने का भी शौक़ था। सलाम मछली शहरी को खतूत यानी कि ख़त लिखने का भी बहुत ज़्यादा शौक़ था। पचासी नंबर सवाल, गीत लिखने वाले चार मुस्लिम शायरों के नाम बताएं। तो गीत लिखने वाले चार मुस्लिम शुअरा हैं, पहले में है बैकल उत्साही, दूसरे में है अजमल सुल्तानपुरी, तीसरे में है वसीम बरेलवी और चौथे पर है ज़बीर रिजवी। ये हो गया आंसर। Urdu के किसी पांच ख़वातीन अफसाना निगारों के नाम लिखिए। पांच ख़वातीन अफसाना निगार यानी कि औरत जो है ना, ख़वातीन अफसाना यानी कि वैसे कहानी लिखने वाली जो कि ख़वातीन है यानी कि औरत है। तो देखिए पांचों का नाम लिखा हुआ है। पहले पहले पर है कमर जहां, दूसरे पर है शमीम अफज़ा, तीसरे पर है शकीला अख्तर, चौथे पर है इस्मत चुगताई और पांचवें पर है निगार अज़ीम। ठीक। डॉक्टर अब्दुल मुगनी कब और कहाँ पैदा हुए हैं? डॉक्टर अब्दुल मुगनी बिहार के ज़िला औरंगाबाद में उन्नीस सौ चौंतीस में पैदा हुए थे। अदब की पहचान के हवाले से अदब की मुख्तसर तारीफ़ कीजिए। अदब के पहचान नाम का जो चैप्टर है उसके हवाले से अदब की मुख्तसर तारीफ़ करना है, बताना है कि अदब किसे कहते हैं। तो देखिए आंसर लिखा हुआ है, जब कोई फ़नकार अपने फ़न का नमूना पेश करता है, यानी कि जब कोई कलाकार अपने कला का कोई नमूना पेश करता है तो आया वह नमूना अदब के ज़ुमरे में आता है। उसी पहचान और शनाख्त के अमल को ही हम अदब की पहचान कहते हैं। निसाब में शामिल मजमून अदब की पहचान अब्दुल मुग़नी का एक तनकीदी मजमून है जिसमें अदब की पहचान पर सिर हासिल बहस किया गया है और पूरा ज़ोर इस बात पर दिया गया है कि हर अदब का नाम मुयारी होना ज़रूर हर अदब का नाम मुयारी होना ज़रूरी है और ना ही तहरीर का अदबी होना ज़रूरी है। तो इस तरह आप लोगों को आंसर लिख देना है।
भीमराव का ख़ानदान मुंबई जाकर क्यों बस गया? भीमराव का ख़ानदान मुंबई जाकर इसलिए बस गया कि उनके वालिद राम जी सितारा के एक फ़ौजी स्कूल में उस्ताद थे, यानी कि टीचर थे, जहां पंद्रह, जहां चंद सालों से, पंद्रह नहीं, जहां चंद सालों से यानी कि कुछ सालों के बाद उनकी मुलाजमत ख़त्म हो गई तो उन्होंने सितारा को छोड़ लेने का, छोड़ने का फैसला किया और मुंबई जाकर बच्चों ने नहीं, बच्चों नहीं, यहाँ पर बस जाने का, ठीक है, मुंबई जाकर बस जाने का इरादा कर लिया। देखिए भीमराव के जो पिताजी थे रामजी मालोजी सकपाल, वो सितारा के एक फ़ौजी स्कूल में टीचर थे, जहां कुछ सालों के बाद उनकी जो मुलाजमत थी, जॉब, वो ख़त्म हो गई तो वो सितारा को छोड़ छोड़ने का फ़ैसला किए। वो सोचे कि छोड़ देते हैं सितारा को, दूसरे जगह चले जाते हैं, मुंबई जाकर बस जाते हैं, इसीलिए मुंबई जाकर बस जाने का इरादा किया और इनफैक्ट चले भी गए, ठीक है। लुत्फुर रहमान की पैदाइश कब और कहाँ हुई? तो लुत्फुर रहमान की पैदाइश उन्नीस सौ इकतालीस में ज़िला छपरा के बनियारपुर बस्ती में हुई थी। सवाल नंबर इक्यानवे है कि 2009 के सूरज ग्रहण की अहमियत बयान कीजिए। जब 2009 में सूरज ग्रहण लगने वाला था तो उस सूरज ग्रहण की क्या अहमियत थी, क्या खुसूसियत, क्या विशेषताएं थी, आपको बताना है। तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है कि 2009 के सूरज ग्रहण की अपनी एक ज्योग्राफिया अहमियत यह है कि ऐसा सूरज ग्रहण एक सदी के बाद ही नज़र आ सकेगा। अमेरिका के एक साइंसदान जे एंडरसन, देखिए यहाँ पर जे एंडरसन गलत लिखा गया है, जे एंडरसन इस तरह लिखा जाएगा, आप लोग अपने हिसाब से सुधार लीजिएगा। एक मिनट रुक जाइए, बता रही हूँ। हाँ, जे एंडरसन इस तरह, ठीक है। जे एंडरसन जिनका ताल्लुक अमेरिकी साइंसी अदारे नासा से है, उन्होंने 24 सालों से इस सूरज ग्रहण के बारे में आ, आ, एक मिनट, यहाँ पर क्या तरक्की क्यों लिखा गया, आ, इस सूरज ग्रहण के बारे में तरक्की पर किया नहीं, तरक्की पर किया नहीं होगा। यहाँ पर देखिए थोड़ा सा मिस टाइप हुआ है, गलत टाइप हो गया है। 24 सालों से इस ग्रहण के बारे में क्या किए, तो इस ग्रहण के बारे में क्या बोला जाता है उसको, रिसर्च करने को क्या कहते हैं उर्दू में, थोड़ा सा मेरा यहाँ पर याद नहीं आ रहा है। बोलते हैं ना कि कभी-कभी माइंड डाइवर्ट हो जाता है, वही हुआ है। 24 सालों से इस सूरज ग्रहण के बारे में तहकीक, हाँ याद आ गया, तहकीक, तहकीक, यहाँ पर तरक्की पर लिखा गया है तहकीक, देखिए याद आ गया, थैंक गॉड याद आ गया, तहकीक रहेगा, ठीक है। तहकीक की है यानी कि रिसर्च की है और 200 सफ़ात पर मुश्तमिल अपना तहकीकी रिपोर्ट पेश किए, जिसमें यह वाज़ेह किया गया कि इस सूरज ग्रहण को देखने के लिए सूबा बिहार में वाक़ई तरेगना बहुत मुनासिब जगह है। देखिए जो जे एंडरसन थे, अमेरिका के साइंसी अदारा जो नासा है वहाँ से वो ताल्लुक़ रखते थे, तो जे एंडरसन 24 सालों से 2009 में जो सूरज ग्रहण सूरज ग्रहण लगने वाला था ना, उस सूरज ग्रहण के बारे में तहकीक यानी कि रिसर्च कर रहे थे और 200 सफ़ात यानी कि 200 पेज पर उन्होंने एक तहकीकी रिपोर्ट रिपोर्ट पेश किए थे, यानी कि एक रिसर्च रिपोर्ट पेश किए थे। और उस रिपोर्ट में यही लिखा था कि जो 2009 में सूरज ग्रहण लगने वाला है ना, उसको देखने के लिए सबसे मुनासिब तरीन जगह जो है वो सूबा बिहार का बिहार का तरेगना नाम का जगह है। तो इसीलिए तरेगना का फिर से नाम उभर आया। आगे बढ़ते हैं। मकतूब निगारी के फ़न से अपनी वाकफ़ियत का इजहार कीजिए। मकतूब निगारी की फ़न से अपनी वाकफ़ियत यानी कि मकतूब निगारी से आप लोग क्या समझते हैं, इस कला से आप लोग क्या समझते हैं, ये बताना है आप लोगों को। तो मकतूब निगारी यानी कि ख़तूत निगारी, बात तो एक ही है। तो लिखा हुआ है यहाँ पर देखिए जवाब में कि ख़तूत ख़तूत एक मिनट रुक जाइए, हाँ, ख़तूत नवेसी के फ़न को मकतूब निगारी कहते हैं। ख़तूत नवेसी यानी कि ख़त लिखने की कला को हम लोग क्या कहते हैं, मकतूब निगारी कहते हैं। यह Urdu नसर की एक अहम किस्म है जिसकी रिवायत बहुत पुरानी है। या दोस्त अहबाब और रिश्तेदारों की खैरियत दरियाफ़्त करने का आसान ज़रिया है। ये जो ख़त है यह दोस्त अहबाब अपने जो रिश्तेदार हैं, रिश्तेदारों की खैरियत दरियाफ़्त करने का आसान ज़रिया है। उनकी खैरियत आप लोग पूछ सकते हैं, हाल चाल पूछ सकते हैं ख़त के ज़रिए। ख़ुतूत के ज़रिए एक दूसरे से तबादला ख़यालात भी होता रहता है। अगला सवाल, मेहदी अफ़ादी को Urdu के अलावा किन किन ज़ुबानों में महारत हासिल थी? तो Urdu के अलावा मेहदी अफ़ादी को फ़ारसी और अंग्रेज़ी ज़ुबानों में महारत हासिल थी। हम्म। चकबस्त ने कौन कौन सी डिग्री हासिल की? तो चकबस्त जो है ना बीए की डिग्री लेने के बाद वकालत की डिग्री हासिल किए थे। अब देखिए यहाँ पर ग्रामर से ज़रा क्वेश्चन पूछा है, इसको पढ़िएगा। सवाल नंबर पंचानवे है कि इसमें ज़मीर की तारीफ़ कीजिए। इसमें ज़मीर किसे कहते हैं आप लोगों को बताना है। नाम से ही क्लियर है, मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ। इसमें ज़मीर यानी कि प्रोनाउन, सर्वनाम, जो नाउन के बदले में यूज़ होता है। इसमें यानी कि नाम, नाउन, किसी भी चीज़ के नाम को क्या कहते हैं, इसम कहते हैं। यहाँ पर इसमें ज़मीर यानी कि प्रोनाउन। कवायद की ज़ुबान में इसमें ज़मीर उस लफ्ज़ यानी कि उस शब्द को कहते हैं जो इसम के बदले में आए, यानी कि नाम के बदले में लिया जाए, उसे कहते हैं हम लोग इसमें ज़मीर यानी कि प्रोनाउन। मैं, तुम और वह, ये सब क्या है, इसमें ज़मीर है। जैसे कि मैं बोली कि खालिदा आई, खालिदा खाना खाई, खालिदा पानी पी, खाली खालिदा थोड़ा सा खेली और फिर खालिदा चली गई। बार बार खालिदा नाम लेना अच्छा नहीं लग रहा है। अगर मैं उसी की जगह पर ये बोलूँ कि खालिदा आई, वो खाना खाई, फिर थोड़ा सा सोई और फिर वह चली गई, तो खालिदा की जगह पर मैं वह यूज़ कर रही हूँ ना, वह शब्द, तो वह को क्या बोलेंगे आप लोग, इसमें ज़मीर यानी कि प्रोनाउन। नामों के बार बार तकरार से बचने के लिए ही ज़मीर का इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि नाम को बार बार लेने के बदले हम लोग इसमें ज़मीर का यूज़ करते हैं। ठीक है, इस्तेमाल के लिहाज से ज़मीर की तीन सूरतें होती हैं। पहला है ज़मीर गायब यानी कि वह और वह लोग, दूसरा है ज़मीर हाजिर यानी कि तुम और तुम लोग, और तीसरा है ज़मीर मुतकल्लिम यानी कि मैं और हम लोग। तो ये याद रखना है ज़मीर की तीन सूरतें।
सवाल नंबर 96 की परवेज़ शाहदी की पैदाइश कब और कब हुई और उनके दो शेरी मजमुआ का नाम लिखिए। तो परवेज़ शाहदी पटना सिटी के लोधी कटरा मोहल्ला में उन्नीस सौ दस ईस्वी में पैदा हुए और उनके दो शेरी मजमुआ यानी कि शेर व शायरी के किताब का नाम है। पहला का नाम है तसलीस हयात, दूसरा का नाम है रक्स हयात। तो इस तरह आप लोग को आंसर लिखना है, याद रखिएगा। सवाल नंबर नाइन्टी सेवन की निदा फाजली की तीन शेरी मजमुआ का नाम लिखिए। निदा फाजली का जो तीन शेर व शायरी का किताब का नाम है वो दर्ज ज़ैल है। देखिए जवाब में लिखा हुआ है, पहला का नाम आँख और ख्वाब, दूसरा का नाम है शहर मेरे साथ चल, तीसरा का नाम है ज़िंदगी की तड़प। ठीक है, और देखिए यहाँ पर भी ग्रामर का क्वेश्चन आ चुका है। इसमें मारफा और इसमें नकरा की तारीफ़ कीजिए, बताना है कि इसमें मारफा और इसमें नकरा किसे कहते हैं, क्योंकि ये दो और तीन नंबर का सवाल है तो ज़्यादा लिखने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली आप लोग लिख दीजिए इस्म मारफा और फिर डैश देकर वह इसम है, इस्म मारफा वह इसम यानी कि वह नाम है जो किसी ख़ास चीज़, शख्स या जगह के नाम को जाहिर करे, जैसे कि कोह हिमालय यानी कि हिमालय पर्वत। इस्म मारफा यानी कि प्रॉपर नाउन, व्यक्तिवाचक संज्ञा जो ख़ास नाम को बतलाए, यानी कि ख़ास चीज़ के नाम को ही हम लोग क्या कहते हैं, इस्म मारफा कहते हैं। हिमालय में देखिए कोई हिमालय यानी कि हिमालय पर्वत, पर्वत सिर्फ मैं बोलूँगी तो उसमें सभी पर्वत आ जाएंगे, सभी पहाड़ आ जाएंगे, लेकिन यहाँ पर क्या बोला जा रहा है, कोह हिमालय यानी कि हिमालय पर्वत, यानी कि यहाँ पर एक स्पेशल ख़ास चीज़ का नाम लिया गया है हिमालय पर्वत। तो हिमालय क्या हो जाएगा आप लोग का इस्म मारफा। कलम में तो ढेर सारे कलम आ जाएंगे, लेकिन कलम में अगर मैं बात करूँ लिंक लेज़र, तो लिंक लेज़र हो गया आप लोग का इस्म मारफा, यानी कि खास चीज़ के नाम को कहते हैं इस्म मारफा, ये मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। और इस्म नकरा यानी कि जातिवाचक संज्ञा, कॉमन नाउन, किसी भी आम साधारण नाम, साधारण चीज़ के नाम को क्या कहते हैं, इस्म नकरा, जो जिससे पूरी जाति का बोध हो, जैसे कि पहाड़, पहाड़ में सभी पहाड़ आ जाएंगे, पहाड़ बोलने से पहाड़ की पूरी जाति का बोध हो रहा है, पहाड़ में कोई भी पहाड़ हो सकता है, तो पहाड़ ये नॉर्मल एक साधारण नाम है, तो इसको बोलेंगे इस्म नकरा। वह इस्म है जो किसी चीज़, शख्स या जगह के आम नाम को जाहिर करे। देखिए उमरान लिखा गया है, आम नाम रहेगा, आम नाम को जाहिर करे उसे कहते हैं इस्म नकरा, साधारण नाम को। पहाड़ हो गया आप लोग का इस्म नकरा, कलम हो गया इस्म नकरा, लेकिन कलम में अगर मैं बोल दूँ लिंक लेज़र कलम तो वो हो जाएगा लिंक लेज़र कलम इस्म मारफा। पहाड़ हो गया आप लोग का इस्म नकरा, लेकिन हिमालय पहाड़, हिमालय पर्वत हो गया आप लोग का इस्म मारफा। ठीक है, सवाल नंबर 99 देखते हैं। गालिब के बचपन पर पांच जुमले लिखिए। गालिब के बचपन के बारे में पांच सेंटेंस में आप लोगों को लिखकर बता देना है। तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है कि उर्दू के माया नाज शायर गालिब का पूरा नाम मिर्ज़ा असदुल्ला खां और गालिब तखल्लुस रखते थे। चुनांचा उर्दू शायरी की कायनात में मिर्ज़ा गालिब की हैसियत से मशहूर हुए। ये जो है ना मिर्ज़ा गालिब, इनका पूरा नाम था मिर्ज़ा असदुल्ला खां और गालिब इनका तखल्लुस था। और उर्दू शायरी की कायनात में जो है ना मिर्ज़ा गालिब ये मिर्ज़ा गालिब के नाम से मशहूर हुए और बहुत ही ज़्यादा मोस्ट फेमस है। मतलब उर्दू शायरी की बात हो और मिर्ज़ा गालिब का नाम नाम ना लिया जाए, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। अगर मिर्ज़ा गालिब का नाम ना लिया जाए तो उर्दू शायरी ही अधूरा है। ठीक है, पाँच साल की उम्र में ही गालिब वालिद के साये से महरूम हो गए। जब पाँच साल के थे मिर्ज़ा गालिब तभी उनके वालिद पिताजी का इंतकाल हो गया और नतीजा के तौर पर चचा नसरुल्लाह बेग की सरपरस्ती में परवरिश पाने लगे। कई सालों साथ रहने के बाद नसरुल्लाह बेग भी दुनिया से मुंह मोड़ गए। देखिए, पाँच साल के थे तो उनके पिताजी की तो मौत हो गई। गालिब अपने चचा नसरुल्लाह बेग के साथ रहने लगे। चचा नसरुल्लाह बेग की सर, सर, सरपरस्ती में गालिब की परवरिश हो रही थी। कई साल साथ रहने के बावजूद भी नसरुल्लाह बेग भी, जो कि उनके चचा थे, वो भी इस दुनिया से मुंह मोड़ गए, यानी कि उनका भी इंतकाल हो गया। फिर गालिब तो अपने पैर पर खड़ा होना सीख चुके थे। आगे बढ़ते हैं, नसीम की मुख्तसर सवाना बयान कीजिए। यहाँ पर नसीम की बायोग्राफी बताना है, ना ज़्यादा लंबा और ना ही ज़्यादा छोटा, एकदम नॉर्मल बताना है आप लोगों को, ज़्यादा लंबा और ना ही ना ही ज़्यादा लंबा और ना ही ज़्यादा छोटा, एकदम नॉर्मल में बताना है, उनकी बायोग्राफी बता देना है। तो देखिए, नसीम जो है ना, नस्ल के एतबार से कश्मीरी ब्राह्मण थे। उनका पूरा नाम पंडित दयाशंकर कोल था। उनके वालिद गंगा प्रसाद कोल थे। वह 1811 में लखनऊ में पैदा हुए। उनका शुमार लखनऊ के बाकमाल शोरा में होता था। उस वक्त उनके ख़ानदान की रिवायत थी कि बच्ची इब्तदाई तालीम अरबी व फ़ारसी में हासिल करते थे। बच्चे, यहाँ पर बच्ची लिखा गया, बच्चे इब्तदाई तालीम जो शुरुआती शिक्षा है ना, वो अरबी व फ़ारसी में हासिल करते थे। चुनांचा नसीम भी अरबी व फ़ारसी की इब्तदाई तालीम हासिल किए थे। तो ये नसीम की थोड़ी बहुत बायोग्राफी बता देना है, जो कि यहाँ पर बता दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, मुसफ़ी की पैदाइश कब और कहाँ हुई? मुसफ़ी अमरोहिया यूपी में सत्रह सौ अड़तालीस ईस्वी में पैदा हुए। तो ये लिख दिया गया है लंबा चौड़ा। हाँ, मुबारक अज़ीम आबादी ने हैदराबाद दक्कन के सफ़र में किससे मुलाकात की और किससे किसके यहाँ क़याम पजीर हुए? यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मुबारक अज़ीम आबादी जो है ना, हैदराबाद गए थे, हैदराबाद दक्कन के सफ़र में किससे मुलाकात किए थे और किसके यहाँ क़याम पजीर हुए थे, किसके यहाँ रुके हुए थे मेहमान मेहमान बनकर। तो देखिए, सफ़र हैदराबाद में आपकी मुलाकात यानी कि मुबारक अज़ीम आबादी की मुलाकात सर अब्दुल अज़ीज़ से हुई। मौसूफ़ मुबारक अज़ीम आबादी की शख्सियत से बहुत मुतासर हुए और शर्फ मेज़बानी की पेशकश भी कर दी। चुनांचा मुबारक अज़ीम आबादी जो है ना, हैदराबाद के सफ़र में सर अब्दुल अज़ीज़ के मकान में क़याम पजीर रहे और उन्हें के मेहमान बने रहे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इल्म तब पर मुबारक अज़ीम आबादी ने जो किताबें लिखी उनके नाम लिखिए। तो जवाब में है, उन्होंने तब के मौजू पर फ़ारसी में दो किताबें लिखी थी। पहला का नाम है मीज़ानुल तब और दूसरा का नाम है तबुल कबीर। ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है और हो सकता है एक बार पूछ दे, तो इंपॉर्टेंट समझते हुए याद कर लीजिए सारा का सारा क्वेश्चन। परवीन शाकिर के असलाफ का वतन कहाँ है? तो हिंदुस्तान के सूबा बिहार में लहेरिया सराय दरभंगा के नज़दीक मोहल्ला चंदन पट्टी परवीन शाकिर की असलाफ का वतन है। ठीक है, इरफान सिद्दीकी का इंतकाल किस मर्ज़ की वजह से हुआ? तो इरफान सिद्दीकी को ब्रेन ट्यूमर का मर्ज़, ब्रेन ट्यूमर का आर्जा था, उसी मर्ज़ में उनका इंतकाल हो गया। इरफान सिद्दीकी के मजमुआ किस नाम से यकजा तौर पर शाये हुए? यानी कि इरफान सिद्दीकी का, का जो किताब है वो किस नाम से शाये हुए, प्रकाशित हुए? तो दरिया के नाम से इरफान सिद्दीकी के मजमुआ यानी कि किताब जो है ना वो शाये हुए थे। बच्चों के लिए ज़फ़र गोरखपुरी ने कौन से दो मजमुए, बच्चों के लिए ज़फ़र गोरखपुरी के कौन से दो मजमुए यानी कि दो किताब शाये हुए, प्रकाशित हुए, बताना है। तो देखिए आंसर में लिखा हुआ है, बच्चों के लिए शाये होने वाले ज़फ़र गोरखपुरी के दो मजमुए यानी कि दो किताब दर्ज ज़ैल है यानी कि निम्नलिखित है। पहला का नाम है सच्चाइया और दूसरा का नाम है नाचरे गुड़िया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। पेड़ पर कुल्हाड़ी गिरने से शायर किस तरह लहूलुहान हुआ? जब पेड़ पर कुल्हाड़ी गिराया गया तो पेड़ पर कुल्हाड़ी गिरने की वजह से शायर किस तरह लहूलुहान हो गया ये बताना है। तो दरख्तों पर कुल्हाड़ी यानी कि पेड़ पर कुल्हाड़ी गिरने से शायर इसलिए लहूलुहान हो जाता है कि दरख्तों की कट जाने से ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, जिसके नतीजे में इंसान तरह तरह की बीमारियों में मुब्तला हो जाता है। यही वजह है कि शायर का लतीफ़ एहसास दरख्तों पर का दरख्तों पर कुल्हाड़ी चलने से लहूलुहान होने लगता है। तो ये थी बात। आगे बढ़ते हैं। 109 नंबर सवाल कि बच्चों के टीवी ज़्यादा देखने पर शायर क्यों दुखी है? तो बच्चों के टीवी ज़्यादा देखने पर शायर इसलिए दुखी है कि ज़्यादा टीवी देखने की वजह से वक्ती तौर पर बच्चे तो खुश हो जाते हैं, उस वक्त के लिए बच्चे तो खुश हो जाते हैं, लेकिन पढ़ाई लिखाई से बच्चों की रग़बत घटती चली जाती है। साथ ही बच्चों की दिलचस्पी जो है ना किताबों से भी कम होने लगती है और किताबें नज़रअंदाज होने लगते हैं। इसलिए जो है ना बच्चों के ज़्यादा टीवी देखने की वजह से शायर दुखी हैं। इसी तरह आप लोगों को भी इसका आंसर लिखना है अगर क्वेश्चन पूछ दे तो। अगला सवाल, सवाल नंबर 110 कि मुग़ल बादशाह ने ताजमहल क्यों तामीर करवाई? ये तो आप लोग जानते हैं, बहुत बच्चों वाला क्वेश्चन है, एकदम हलवा क्वेश्चन। मुग़ल बादशाह जो शाहजहाँ थे वो ताजमहल क्यों बनवाए थे? अपनी बेगम मुमताज़ के लिए। तो देखिए लिखा हुआ है जवाब में कि मुग़ल बादशाह शाहजहाँ अपनी अपनी मलिका मुमताज़ महल से गैर मामूली और जुनून की हद तक मोहब्बत करते थे। मुमताज़ महल की ज़िंदगी का आखिरी वक्त आया तो उसने अपने शौहर से वादा लिया कि मेरे मरने के बाद मोहब्बत की निशानी के तौर पर मेरी कब्र पर ऐसा मकबरा बनवाया जाए जो रहती दुनिया तक कायम है, कायम रहे। और इसी वादा के तकमील में शाहजहाँ ने अपनी महबूब मलिका मुमताज़ महल के मकबरे पर ताजमहल जैसी तारीख़ी इमारत तामीर कराई। ठीक है, जो बादशाह थे शाहजहाँ, उनकी बेगम मुमताज़ मरते वक्त अपनी आ, मतलब आप बोल सकते हैं हस्बैंड से यानी कि शाहजहाँ से वादा की वादा ली थी कि मेरे मर जाने के बाद जो मेरा कब्र होगा उस पर ऐसा मकबरा बनवाया जाए जिसे रहती दुनिया तक याद, मतलब रहती दुनिया तक लोग याद करें, ऐसी हमारी मोहब्बत की निशानी हो कि रहती दुनिया तक ये कायम रहे और लोग याद करते रहे। इसी वजह से शाहजहाँ शाहजहाँ वो ताजमहल बनवाए।
और दोनों जन का, शाहजहाँ और उनकी बेगम मुमताज़ का जो मकबरा है, जो आप बोल सकते हैं कब्र है, वो उसी ताजमहल में ही है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नज़्म में शायर ने किसको बदनसीब जाते हुए पेश किया है? तो देखिए यहाँ पर आंसर लिखा हुआ है, शायर ने गीता की इश्क घनश्याम को गीता की जुदाई के गम में बंसी, एक मिनट यहाँ पर मैं जानती थी क्वेश्चन गलत पूछा है, हाँ तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन का कहना है कि नज्म में, कविता में शायर जो है ना किसको बंसी बजाते हुए पेश किया है। यहाँ पर बदनसीब लिखा गया है। मैं जानती हूँ कि उर्दू में थोड़ा गलत टाइप हो जाता है, लेकिन यहाँ पर बदनसीब नहीं, बंसी बजाते हुए होगा। ठीक है, नज्म में शायर ने किसको बंसी बजाते हुए पेश किया है, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि शायर ने गीता की इश्क, इश्क नहीं, गीता का आशिक घनश्याम को गीता की जुदाई के गम में बंसी बजाते हुए पेश किया है। जो शायर है वो गीता का जो आशिक घनश्याम है उसको गीता की जुदाई के गम में बंसी बजाते हुए पेश किया है, जो घनश्याम के ख्वाबों और तस्वुर से दूर रहती थी। तो इस तरह आप लोग को आंसर लिखना है। थोड़ा सा उर्दू टाइपिंग में गलती हो जाती है तो आप लोग अपने हिसाब से सुधार लीजिएगा। ठीक है, एक सौ बारह नंबर सवाल, हसन नईम की गज़ल गोई की खसूसियात मुख्तसर बयान कीजिए। हसन नईम की गज़ल गोई, जिस तरह वो गज़ल लिखते हैं तो उसकी खसूसियत यानी कि विशेषता बताना है। तो देखिए, अजीमाबाद के गज़ल गो शुअरा में हसन नईम को एक खसूसियत हासिल है, हासिल थी। वह गज़ल में नए आहंग के शायर थे। उन्होंने उर्दू गज़ल में नए नए तजर्बात किए। उसके साथ ही उन्होंने क्लासिकी शायरी का भी मुताला किया। चुनांचा उन्होंने गालिब और मोमिन के शायरी का भी गहरा मुताला किया था। आगे बढ़ते हैं। अहमद फ़राज़ बुनियादी तौर पर किस मिजाज के शायर हैं? अहमद फ़राज़ बुनियादी तौर पर रूमानी मिजाज के शायर हैं। उसकी वजह यह है कि उनके घरेलू घर का माहौल जो है ना, घर घर का माहौल ही अदबी और शायराना था। बचपन में ही शेर कहने लगे थे, इसीलिए अहमद फ़राज़ जो है ना बुनियादी तौर पर रूमानी मिजाज के शायर हैं। आगे बढ़ते हैं। डॉक्टर अब्दुल मुगनी किस मदरसे से और कहाँ तक तालीम हासिल किए? तो वो था मदरसा शमसुल हुदा और एम ए तक तालीम हासिल किए थे, पढ़ाई किए थे। डॉक्टर अब्दुल मुगनी ने अपनी मुलाजमत का आगाज़ किस कॉलेज से किया? तो पटना कॉलेज से किए थे। भीमराव के साथ तलबा और असातिज़ा का सलूक कैसा था? यानी कि भीमराव जिस स्कूल में जाते थे वो सरकारी स्कूल था, तो उस स्कूल में जितने भी तलबा थे यानी कि जितने भी स्टूडेंट थे और जितने भी असातिज़ा यानी कि टीचर थे, उनका सलूक कैसा था भीमराव के साथ? तो जवाब में देखिए लिखा हुआ है, भीमराव अंबेडकर की मुंबई, भीमराव अंबेडकर जो है ना मुंबई के एल्फिस्टन हाई स्कूल में पढ़ते थे। उस स्कूल का माहौल भी भीमराव के लिए, देखिए मरो के लिए लिख दिया गया है, गलत टाइप हुआ है, भीमराव के लिए बिल्कुल ना मुआफिक था। भीमराव जात पात के भेदभाव के शिकार थे और यह मामला सिर्फ स्कूल के तलबा तक महदूद नहीं था, सिर्फ छात्रों तक, स्टूडेंट तक यह महदूद नहीं था, बल्कि स्कूल के उसातिज़ा यानी कि जितने भी टीचर थे वो भी उन्हीं नफ़रत और हकारत की नज़र से देखते थे। ठीक है, भीमराव क्योंकि वो अछूत ख़ानदान से बिलोंग करते थे, इसी के वजह से भीमराव के साथ तो स्टूडेंट का तो भेदभाव था ही, उसके साथ साथ जितने भी टीचर थे वो भी भेदभाव किया करते थे। सोचिए इस तरह होता था पहले। आगे बढ़ते हैं। आगा हशर कश्मीरी की ड्रामा निगारी पर पांच जुमले लिखिए। आगा आगा हशर कश्मीरी किस तरह के वो ड्रामे लिखते हैं ये आप लोगों को बताना है। तो देखिए जवाब में लिखा हुआ है, आगा हशर कश्मीरी को उर्दू ड्रामा निगारी का शेक्सपियर कहा जाता है। ये बात सही है और ये ऑब्जेक्टिव में भी पूछ देता है कि उर्दू ड्रामा निगारी का शेक्सपियर किसे कहा जाता है, तो वो है आगा हशर कश्मीरी। ऑप्शन में दिया रहेगा, लगा देना है आप लोगों को बिना सोचे समझे। ठीक है, यही वजह है कि उर्दू ड्रामा निगारी में आगा हशर पहले फनकार फनकार हैं जिन्होंने अमली ज़िंदगी के मसाइल को अपने फ़न का मौजू बनाया। चुनांचा उन्होंने अपने ड्रामों में ज़्यादातर समाजी मसाइल को शामिल किया है। आगा हशर कश्मीरी जो है ना उर्दू ड्रामी ड्रामा निगारी का शेक्सपियर शेक्सपियर याद रखिएगा, आगा हशर कश्मीरी उर्दू ड्रामा निगारी का शेक्सपियर इसलिए कहे जाते हैं क्योंकि वो अपने ड्रामे में ज़्यादातर समाजी मसले को शामिल करते हैं, समाजी जो जितने भी मसले होते हैं उसको शामिल करते हैं अपने ड्रामे में, वो क्या करते हैं, व्यक्त करते हैं, दिखा देते हैं लोगों को। तो ये सबसे बड़ी बात है आगा हशर कश्मीरी की। आर्यभट्ट की जाय पैदाइश और तारीख़ पैदाइश पर रोशनी डालिए, यानी कि आर्यभट्ट की पैदाइश किस जगह पर हुई, जाय पैदाइश और तारीख़ पैदाइश यानी कि किस तारीख़ को ही बताना है। तो आर्यभट्ट की जाय पैदाइश के बारे में कुछ कहना मुश्किल है, लेकिन करायन से पता चलता है कि आर्यभट्ट की पैदाइश पटना के मगरिब में वाक़ई खगोल में चार सौ बहत्तर ईस्वी में हुई। तो इस तरह आप लोगों को भी लिख देना है। गालिब के खुतूत के किसी एक मजमुआ का नाम लिखिए। तो गालिब के खुतूत के किसी एक मजमुआ का नाम लिख देना है, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है उर्दू मुअल्ला। ठीक है, इंटरव्यू लेने वाले का नाम क्या है? इंटरव्यू लेने वालों का नाम इस्मत चुगताई और फैयाज़ रिफ़त है। ये दो लोग जो है ना बेदी से इंटरव्यू ले रहे थे। आगे बढ़ते हैं। शहबाज की पैदाइश कब और कहाँ हुई? शहबाज की पैदाइश 1860 ईस्वी के आसपास सरमेड़ा बाढ़ बिहार में हुई थी। उमराव जान नाविल किसने लिखा? उमराव जान आदा नाविल किसने लिखा? तो देखिए आंसर में लिखा हुआ है मिर्ज़ा मोहम्मद हादी रुसवा ने। भीमराव की शादी किससे और कितने साल की उम्र में हुई, ये आप लोगों को पता होगा। सिंपल सा सवाल है, एकदम हलवा क्वेश्चन। चौदह साल यानी कि चौदह बरस की उम्र में भीमराव अंबेडकर की शादी रामाबाई नाम की लड़की से हुई। रुस्तम और सोहराब ड्रामा किसने लिखा?
आगा हशर ने। रतननाथ सरशार के नावल का नाम लिखिए तो वो है सैर कहसार। इसी तरह आप लोगों को आंसर लिखते चले जाना है। एक सौ छब्बीस नंबर सवाल आपकी स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, मिर्ज़ा गालिब कब और कहाँ पैदा हुए? तो मिर्ज़ा गालिब अपने नानीहाल आगरा में सत्रह सौ संतानवे ईस्वी में पैदा हुए थे। नानीहाल का मतलब होता है नानी का घर। यहाँ पर इसलिए मैं बता दे रही हूँ ना कि कुछ लोग नहीं जानते होते हैं, नहीं जान रहे होते कि नानीहाल किसे कहते हैं। नानीहाल का मतलब नानी का घर, ठीक है। नानी का घर था उनका आगरा, आगरा में ही पैदा हुए थे मिर्ज़ा गालिब सत्रह सौ संतानवे में। एक सौ सत्त-, एक सौ सत्ताईस नंबर सवाल, निदा फाजली की तख्लीक मुलाकात का ताल्लुक उर्दू के किस सिन्फ से है? तो उसका नाम है तनकीद। आगे बढ़ते हैं फटाफट। खड़ा डिनर के शायर का नाम क्या है? उस नज़्म का ता, इस नज़्म का ताल्लुक किस सिन्फ शायरी से है? खड़ा डिनर जो नज़्म है इसके शायर कौन है, राइटर कौन है और इसका ताल्लुक संबंध किस सिन्फ शायरी से है? तो देखिए खड़ा डिनर के शायर का नाम सैयद मोहम्मद जाफ़री है और इसका ताल्लुक तंज़ व मज़ाह के सिन्फ से है, यानी कि ये हंसी मजाक वाला शायरी है जिसमें खड़ा डिनर का, यानी जो कि बफेट सिस्टम होता है, खड़ा होकर जो डिनर खाया जाता है, आजकल के शादी बारात में यही सबसे ज़्यादा चल रहा है, खड़ा होकर खाओ, अपने से जितना लेना है वो ले लो और खड़ा होकर खाते रहो एकदम ऊँट की तरह। तो उसी का मजाक उड़ाया गया है इस नज़्म में। ये मैं आप लोग को ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है, आप लोग पढ़े होंगे तो आप लोग को पता होगा। एक सौ उनतीस नंबर सवाल कि परवेज़ शाहदी ने उर्दू में एम ए किस यूनिवर्सिटी से किया? परवेज़ शाहदी जो है ना उर्दू में एम ए पटना यूनिवर्सिटी से किए थे, ये भी याद रखिएगा। अब देखिए लास्ट सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर रहा, एक सौ तीस नंबर सवाल, सितारों से ज़र्रों तक किस शायर का शेरी मजमुआ है? तो सितारों से ज़र्रों तक ये जो मजमुआ है शेर व शायरी का किताब, ये जगन्नाथ आज़ाद का है, यानी कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जगन्नाथ आज़ाद।
तो ये था टेंथ क्लास के उर्दू का दो और तीन नंबर वाला most important subjective question. I think जितना भी क्वेश्चन कराई लगभग क्वेश्चन पर आप लोग का कमांड होगा, क्योंकि सारा क्वेश्चन तो चैप्टर से ही ना उठाया गया है और सारा चैप्टर मैं वन बाई वन करके कंप्लीट करा चुकी हूँ, पढ़ा चुकी हूँ। तो अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं तो सारे क्वेश्चन का आंसर आप लोग खुद से ही दे दिए होंगे, ठीक है। तो कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। थोड़ा सा वेट कीजिए, इसके अगले वीडियो में मैं आप लोग को पाँच नंबर वाला भी मोस्ट इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव करा दूंगी, ठीक है। बस थोड़ा सा वेट करना है, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि मेरी एंट्री यूट्यूब पर भले ही थोड़ी लेट होती है लेकिन सबसे ग्रेट होती है। देर आए लेकिन दुरुस्त आए। कंटेंट ज़बरदस्त होना चाहिए, भले ही लेट आओ लेकिन कंटेंट एकदम धुआंधार ज़बरदस्त होना चाहिए। तो चलिए फिर मिलेंगे। अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो फटाफट लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।